Hello my dear upcoming mechanical engineers, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys doing great. A very warm welcome to our YouTube channel once again and welcome back once again on mechanical dream batch for all type of government AE and JE exam. अभी हम लोग Engineering Mechanics को स्टडी कर रहे थे एंड ये आप लोग का हो जाएगा फोर्थ लेक्चर। थर्ड लेक्चर में हम लोग को क्लास को ऑफ करना पड़ा because मेरा आईपैड का जो पेंसिल है उसका बैटरी हो गया लो, that is why मुझे क्लास को ऑफ करना पड़ा। तो जहाँ से हम लोग ऑफ किए थे थर्ड लेक्चर में, वहीं से आज के क्लास फिर से रिज्यूम करेंगे, वहीं से हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे, राइट। तो एंड हम लोग का टॉपिक आप लोग को याद ही होगा, हम लोग का चल रहा है Force and force system. ये थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, बहुत सारा थ्योरम के बारे में पढ़ेंगे हम लोग और उस थ्योरम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपको पूछा गया है प्रीवियस आपका AE and JE exams में, उसको भी सॉल्यूशन करते हुए चलेंगे वन बाय वन करके, सारे थ्योरम और सारे क्वेश्चन को लगाते हुए चलेंगे। तो चलिए हम लोग पढ़ रहे थे, आपको याद होगा resultant of non parallel forces. तो जब हम लोग नॉन पैरेलल फोर्सेस का रिजल्टेंट फाइंड आउट करते हैं तो मैंने आपसे कहा था कि बहुत सारा ऐसा थ्योरम है, लॉ है, जिसके थ्रू हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं resultant for non parallel forces. उसमें से सबसे पहला जो हम लोग स्टडी कर रहे थे that is your parallelogram law of forces. क्या पढ़े थे हम लोग? Parallelogram law of forces. इसमें हम लोग क्या करते थे, अगर दो मेरा, याद रखना, दो नॉन पैरेलल फोर्स है जो एक पॉइंट से निकल रहा है, अगर एक पॉइंट से कोई फोर्स निकलता है उसको कंकरेंट कहते हैं, ये भी ध्यान रखना। कंकरेंट क्या होता है, जब एक पॉइंट से सारे फोर्स मेरा निकलता है या फिर फोर्स अगर एक पॉइंट पे आने का लगता है, जैसे मान लो ये मेरा एफ वन फोर्स है और ये मेरा एफ टू फोर्स है, तो अगर आप यहाँ पे एक इमेजिनरी लाइन करके आपको दिखाऊं तो आपको पता चलेगा कि ये दोनों फोर्स जो है एक पॉइंट पे कहीं जाके मीट मेरा कर रहा है, ठीक है। तो ये इसको भी हम लोग कंकरेंट फोर्स बोल सकते हैं और अगर एक पॉइंट से फोर्स मेरा निकल रहा है उसको भी हम लोग कंकरेंट कहेंगे। तो दो अगर नॉन पैरेलल कंकरेंट फोर्स मेरा एक पॉइंट से निकल रहा है तो उसको हम लोग पैरेललोग्राम ड्रॉ करके उसका जो डायगोनल है वो उसका रिजल्टेंट देता है। यानी कि दो नॉन पैरेलल कंकरेंट फोर्स का रिजल्टेंट फाइंड आउट करते हैं एक पैरेललोग्राम ड्रॉ करके, ठीक है। ये मैं आप लोगों को कंप्लीट बता चुका था, स्टेटमेंट आपको बता चुका था। हम लोग बारी आया था प्रूव करने का कि इसको कैसे प्रूव करेंगे। तो चलिए प्रूव वाला चीज़ मैं आप लोग को बताता हूँ, ठीक है। हम लोग का थोड़ा सा क्लास, जैसे मैंने कहा कि चूँकि मेरा पेंसिल जो है वो ख़त्म हो गया था उसका बैटरी, तो मुझे फिर चार्ज करना पड़ा, that is class को ऑफ कर रहे थे। तो देखो यह फिर से स्टार्ट करते हैं। ये मेरा पहला फोर्स है, ब्लू कलर से जो मैं दिखाते जाऊंगा वहाँ ध्यान देना स्क्रीन पे, ठीक है। ये मेरा क्यू फोर्स है और एक मेरा इधर से इस, इसी पॉइंट से मेरा निक-, निकल रहा, that is your P force में निकला, दो फोर्स मेरा निकला। इसको सबसे पहले हम लोग पैरेललोग्राम ड्रॉ कर दिए थे। ड्रॉ करने के बाद जो डायगोनल है, जो मैं आपको ग्रीन से दिखा रहा हूँ, डायगोनल जो रहेगा ये मेरा ले देगा उसका रिजल्टेंट। अब मुझे ये आर फाइंड आउट करना है, तो आर फाइंड आउट करने के लिए क्या करते हैं, इस सी पॉइंट से अगर मैं इसको नोमेनक्लेचर आप देख सकते हो, ए दिए हैं, बी दिए हैं, सी लिए हैं और ओ लिए हैं। तो अगर मैं सी से नीचे ड्रॉ करता हूँ और अगर बी को भी आगे एक्सटेंड करता हूँ तो यहाँ से एक मेरा परपेंडिकुलर लाइन आ जाता है दोनों तरफ से।
अब मुझे फोकस किस बात पे करना है, सिर्फ मुझे इस चीज़ पे ध्यान देना है। मैं सारा चीज़ को हटाता हूँ कि यहाँ पे अगर मैं देखूंगा कि मुझे फाइंड आउट करना रिजल्टेंट यानी कि ओ एंड सी, ओ सी के बीच के डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे तो अगर मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक ले लेता हूँ ओ सी एंड बी, एक सेकंड, ओ सी एंड डी, अगर मैं ओ सी डी को ले लेता हूँ तो मुझे एक ट्रेंगल मिल जाता है और इस ट्रेंगल का हाइपोटेनियस ओ सी कहलाएगा, ओ बी जो रहेगा उसका परपेंडिकुलर कहलाएगा और ओ डी जो रहेगा उसका बेस कहलाएगा। तो यहाँ पे हम लोग यूज़ किए थे पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम किस में लगा रहे हैं, ट्रेंगल ओ सी डी में लगा रहे हैं। मेरा जो ओ सी डी है उसमें मैं क्या लगा रहा हूँ, आपका पाइथागोरस प्रमेय लगा रहा हूँ। तो इसमें हम लोग देखिए कि ओ सी इक्वल टू, मैं, मैं क्या पे क्या लिखा हूँ कि भाई O C equal to O D square plus C D square. देखो यहाँ से ओ सी क्या बेसिकली है, ओ सी आपका जो है वो आपका हाइपोटेनियस है, यानी कि ओ सी ये चीज़ है। ओ सी इक्वल टू आपका ओ डी, ओ डी मतलब ये बेस वाला चीज़, एंड सी डी मतलब इसका परपेंडिकुलर। तो देखो ट्रेंगल और पाइथागोरस प्रमेय कहाँ लगाते हैं, एक राइट एंगल ट्रेंगल में, तो ये मेरा 90 डिग्री है ही, तो यहाँ पे हम लोग ये चीज़ कर दिए। अब मुझे बस ओ सी फाइंड आउट करना क्योंकि ओ सी को ही हम लोग रिजल्टेंट लिख सकते हैं। तो देखो ओ सी को यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, आर लिख दिया, और चूंकि ओ सी स्क्वायर है तो आर का स्क्वायर हो गया, क्योंकि यही मेरा रिजल्टेंट आर है। तो बस मुझे ये आर फाइंड आउट करना है कि आर क्या होगा, तो वो मेरा बता देगा resultant of this, of the forces, of non parallel forces, two non parallel forces. तो देखो अब मैं सारे को फिर से हटाता हूं। अब आ जाते हैं मेरा डायरेक्ट पॉइंट क्या कि how to find OC, how to find OC, एक सेकेंड, हाँ अब यहाँ से देखना, देखते हुए जाना, ओसी स्क्वायर इक्वल टू मैंने लिखा O D square plus C D square, और ओसी को मैं आर लिख सकता हूँ, ठीक है sir, R square equal to, अब देखो ओ डी, ओ डी क्या आ रहा है, तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ओ डी कहाँ से है, ओ से लेकर डी तक है, और ओ डी किसके किसके बीच में आ रहा है, यहाँ पे बी भी आ रहा है, यानी हम लोग लिख सकते हैं कि O B plus B D लिख सकते हैं। यहाँ से देखो ओ बी और प्लस बी डी, तो मैंने जस्ट वही करा है, यहाँ पे मैंने क्या करा है, यहाँ लिखा है कि O D equal to O B plus B D, O B plus B D, O D का स्क्वायर था तो plus O B plus B D का होल स्क्वायर मैंने कर दिया। अब बात देखो सी डी, सी डी कहाँ से है, यहाँ से लेकर यहाँ तक सी डी है, ये सी डी है। तो इस ट्रेंगल में हम लोग अभी बात कर रहे हैं ना, अभी ट्रेंगल हम लोग ओ सी डी में देख रहे हैं, तो ओ सी डी में सी डी क्या है, तो आप बोलेंगे सी डी सर ये तो मेरा हाइपोटेनियस था, ये मेरा आपका परपेंडिकुलर था, और यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरा बेस था, ये मेरा बेस था। तो बेसिकली मैं अभी परपेंडिकुलर का बात कर रहा हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि इस ट्रेंगल को यहाँ देखो, इस ट्रेंगल को जस्ट मैं क्या किया हूँ, यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ ताकि आप लोग इसको समझ पाओ। कहाँ पे सर जी, तो देखो यहाँ पे मैं हाईलाइट से आप लोग को दिखाऊँ, ग्रीन हाईलाइट से। यहाँ देखो ट्रेंगल को मैंने वही ट्रेंगल को यहाँ ड्रॉ कर दिया है। देखो यहाँ पे है बी सी डी है ना, यहाँ पे बी सी डी किस ट्रेंगल का बात करें अभी हम लोग, बी सी एंड डी, सिर्फ इस ट्रेंगल का बात करें। इस ट्रेंगल को भी मैं ग्रीन से हाईलाइट कर देता ताकि आप लोग समझ में आए कि अभी हम लोग इस ट्रेंगल का बात करें। क्यों कि मुझे अभी सी डी निकालना है, मुझे अभी क्या फाइंड आउट करना, सी डी फाइंड आउट करना। तो इस सी डी को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग इस छोटा सा ट्रायंगल में देखते हैं। तो यहाँ से देखेंगे अब इसके लिए हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, ये वाला मेरा हाइपोटेनियस हो जाएगा, ये वाला जो है मेरा परपेंडिकुलर ही रहेगा और नीचे वाला मेरा बेस हो गया। तो यहाँ से मुझे फाइंड आउट क्या करना, परपेंडिकुलर यानी पी फाइंड आउट करना है।
और थीटा यहाँ से अगर मेरा एक चीज़ देखो, ये अगर मेरा थीटा यहाँ से यहाँ तक जाएगा थीटा, तो ये भी तो मेरा यहाँ थीटा होगा ना, ये चीज़ समझ रहे हो ना कि नहीं। अगर मैं देखो नेक्स्ट पेज में आप लोग को यहाँ पे चीज़ बताता हूँ एक चीज़ कि अगर, अगर यहाँ पे एक सेकंड, अगर इस तरह करके एक मेरा ट्रायंगल रहा तो अगर मेरा यहाँ पे थीटा है और यही मेरा सेम पैरेलल यहाँ पे गया तो यहाँ भी तो वही थीटा का वैल्यू होगा। अगर ये मेरा 30 डिग्री हुआ तो यहाँ पे भी मेरा 30 डिग्री होगा, क्योंकि आपको पता है कि दो पैरेलल लाइन को अगर कट करता है कोई तो अगर थीटा का वैल्यू जितना यहाँ होगा वहाँ इतना होगा, अगर यहाँ इतना रहेगा तो यहाँ भी इतना रहेगा, ये चीज़ आपको पता है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे सेम वही चीज़ को यहाँ पे यूज किया गया है और उस यूज से मैं ये बोल सकता हूँ आप लोग को कि देखिए मैं यहाँ पे एंगल आप लोग को दिखा रहा हूँ, ब्लैक कलर से आप लोग को दिखा रहा हूँ कि यहाँ जो यहाँ का वैल्यू जो भी थीटा दिया गया है इसके, इसके बीच में जो थीटा का वैल्यू दिया गया है सेम यहाँ और यहाँ के बीच में भी थीटा होगा। तो that is वहाँ पे थीटा लिया गया है जो आप देख रहे हो इसमें इसके बीच में आ जा रहा थीटा। और एंड you know that कि जो भी मेरा एंगल रहता है उसके सामने वाला मेरा पी होता है, तो वैसे भी मेरा पी हो गया, नीचे वाला बेस हो गया, हाइपोटेनियस हो गया। और मुझे क्या यहाँ पे चाहिए, सी डी चाहिए, सी डी चाहिए, परपेंडिकुलर चाहिए। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या किया हूँ, साइन थीटा का वैल्यू पुट किया हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं लिख सकता हूँ कि sine theta equal to C D upon B C. क्या कर सकते हैं, C D upon B D, क्योंकि you know that आपको पता है साइन थीटा इक्वल टू तो P by H, P by H होता है। साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, पी बाई एच, यानी कि परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर क्या पी है मेरा, सी डी है, तो देखो वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है, क्या लिखा गया, sine theta equal to C D यानी कि परपेंडिकुलर अपन बी सी, यानी कि बी सी क्या है यहाँ से हाइपोटेनियस है, मतलब एच। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो पी बाई एच, तो पी के जगह में देखो यहाँ पे सी डी है और एच के जगह में आपका बी सी है, तो वो वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया गया है। अब मुझे यहाँ से निकालना क्या है, ये निकालना, सी डी निकालना, यानी कि पी का वैल्यू निकालना। तो सी डी इक्वल टू मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सी डी इक्वल टू इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, मतलब sine theta into B C, sine theta into B C. तो यहाँ पे मेरा क्या निकल गया, साइन थीटा। और देखो, और अगर मैं बात करूंगा बी सी को मैं यहाँ पे क्यू लिखा हूँ, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखो B C, B and C, और ये बी एंड सी जो है वो क्यू है। क्यों है, क्यों, क्योंकि ये भी पैरेलल है और ये भी पैरेलल है। मैं आप लोगों को कहा था जब मैं पैरेललोग्राम बनाया था कि आपस में ये दोनों पैरेलल होता है और ये भी दोनों आपस में पैरेलल होता है। तो अगर यहाँ पे ये मेरा पैरेलल है, ये मेरा पैरेलल है, तो ये भी पैरेलल है, तो इसके बीच का डिस्टेंस भी सेम है। तो ये मेरा क्यू फोर्स था, आपको याद है क्यू फोर्स था, तो ये भी तो ये आपका क्यू फोर्स होगा, यानी कि उसके बीच का डिस्टेंस अगर लेंगे, मान लो क्यू लेके चलेंगे तो ये भी यहाँ पे क्यू लेंगे। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि मैंने यहाँ पे बी सी को जो है वो क्यू मान सकता हूँ। तो यहाँ पे बी सी के जगह में मैंने क्यू वैल्यू पुट कर दिया है और साइन थीटा का साइन थीटा रहा, सी डी इक्वल टू मुझे ये पता चल गया। तो एक चीज़ मुझे पता चल गया कि साइन थीटा इक्वल टू मुझे क्या मिल गया, final value sine theta equal to मुझे मिल गया साइन, मतलब सी डी इक्वल टू मिल गया क्यू साइन थीटा। क्यों, आपको पता है क्यों मैंने क्या करा, देखो मैं फिर से नेक्स्ट पेज में आपको बताता हूँ।
मैंने यहाँ पे ये करा ना कि जो एकदम बेसिक्स में आप लोग को बता रहा हूँ कि ये मैंने इस तरह से दो फोर्स लिया था, ये क्यू था और ये मान लो पी था। ये मैंने यहाँ पे क्या करा कि यहाँ पे मैंने आपका बना दिया इस तरह करके पैरेललोग्राम। तो मैंने जो पैरेललोग्राम बनाया, अगर ये क्यू है तो ये भी यहाँ से क्यू होगा, ये भी आपका क्यू ही होगा, क्योंकि ये मेरा दोनों का दोनों मेरा सेम जा रहा है। अगर ये पी है तो ये भी मेरा पी होगा, अगर ये पी है तो दोनों मेरा इक्वल होगा, पैरेलल होगा, ठीक है। सेम वही मैंने करा कि वो भी अगर मैं यहाँ पे अगर यहाँ आ जाओगे तो अगर ये मेरा क्यू है तो ये भी मेरा क्यू होगा, इसलिए इसको मैंने BC को मैंने क्या ले लिया है, क्यू ले लिया, क्योंकि यही बेसिकली BC ही है। देखो यहाँ पे बी एंड सी है तो BC, क्योंकि इसी ट्रायंगल को मैं यहाँ पे बात कर रहा था BCD का। चलिए समझ गए होंगे कि यहाँ पे क्यू जो है क्यों ये चीज़ आया। तो अब मुझे फाइनल क्या मिल गया, सी डी इक्वल टू मिल गया क्यू साइन थीटा। एक चीज़ मुझे पता चल गया, तो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ कि देखो यहाँ पे जो सी डी था उस सी डी के जस्ट बगल में मैंने क्या लिख दिया, क्यू साइन थीटा। और चूंकि इस सी डी का होल स्क्वायर था तो Q square into sine theta का स्क्वायर हो गया। चलिए ये तो मुझे पता चल गया सर कि एक मुझे पता चला ये यह चीज़ को मैंने यहाँ पे जो है ग्रीन से इसको भी हाईलाइट कर देना और इसको भी हाईलाइट कर देना, ये चीज़ मुझे पता चल गया। अब थोड़ा सा और आगे हम लोग चलते हैं। अब देखो ओ बी को लिखा गया यहाँ पे पी, क्योंकि देखो ओ से लेकर बी तक जो है पी है, तो इसको मैंने पी सिंपल कर दिया। चलिए सर ये आ गया समझ में। अब देखो बी डी सेम इसी ट्रायंगल में मैं और एक बार अगर यहाँ पे बात करता हूँ, इसी ट्रायंगल में अगर फिर से बात करता हूँ, मैं फिर से हाईलाइट करता हूँ इसी का, इसी ट्रायंगल के मैं बात करता हूँ, एक सेकंड, अच्छा स्ट्रॉन्ग ट्रायंगल बना देते हैं। अब देखो यहाँ पे बात कर रहा है किसका, बी डी का। तो बी डी देखो कहाँ से कहाँ तक है, तो आप बोलेंगे सर बी से लेकर डी तक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो फिर इस ट्रायंगल का देख लो, यहाँ से आ जाओ इस ट्रायंगल को फिर से बात करें तो देखो तो बी डी कहाँ पे है, तो आपको नीचे में नजर आ रहा होगा। बी डी कहाँ से नजर आ रहा है, ये वाला चीज जो है बी डी नजर आ रहा है। तो आप बी डी को फाइंड आउट करेंगे, यानी बेस को फाइंड आउट करेंगे। तो बेस को लेके अगर करेंगे तो आप कॉस थीटा का वैल्यू पुट करो, तो कॉस थीटा इक्वल टू क्या था, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। यहाँ पे बेस मेरा क्या है, बी और डी है, तो मैं बोल सकता हूँ कि cos theta equal to B D upon B C, क्योंकि देखो मैंने जस्ट ये चीज को यहाँ वैल्यू पुट किया रहा है। बी, बी मेरा क्या है यहाँ पे, बी है, बी और डी, तो बी डी और हाइपोटेनियस क्या है मेरा, बी और सी है, तो बी और सी है। और जस्ट मैंने कहा था कि यहाँ पे जो बी सी बेसिकली है इसको मैं क्यू लिख सकता हूँ, ये अगर क्यू है ये भी क्यू है, यानी कि बी सी के जगह में मैं फिर से क्या कर सकता हूँ, क्यू वैल्यू पुट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मुझे फाइंड आउट क्या करना है, बी डी फाइंड आउट करना, बी डी। तो मैं लिख सकता हूँ कि B D equal to B C cos theta, और बी सी इक्वल टू पहले निकल चुका मेरा क्यू, यानी कि क्यू कॉस थीटा। तो एक आया मेरा C D equal to Q sine theta और मेरा बी डी इक्वल टू आया क्यू कॉस थीटा। तो मैं इसको फिर से कर सकता हूँ, ये सभी को हटाता हूँ एंड मैं क्या कर सकता हूँ कि मुझे सर और एक बार मिल गया B D equal to Q cos theta. एक मिला सी डी, एक मिला B D. C, C D मतलब कहाँ से कहाँ तक मिला मेरा, देखो ये सी डी हम लोग निकाले, एक मेरा सी डी निकाले और एक बार निकाले हम लोग बी डी, मतलब ये वाला निकाले, ठीक है, बी डी और सी डी मुझे मिला, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे एक सेकंड मुझे और बैक आना पड़ेगा, ये सभी को हटाना पड़ेगा। तो बी डी इक्वल टू जो क्यू कॉस थीटा, इसको मैं एक काम करता हूँ येलो से लिख ले हाईलाइट कर देता हूँ।
तो ये जो मुझे मिला इसको मैं कहाँ पे पुट किया हूँ, बी डी के जगह में, बी डी इक्वल टू यहाँ पे मैंने पुट कर दिया क्यू कॉस थीटा। अब देखो फाइनल आपको मिल गया क्या, R square equal to P, मुझे पता है पी ओ बी के जगह में पी कर दिए, बी डी के जगह में क्यू कॉस थीटा आ गया, दोनों का होल स्क्वायर आ गया, और ये Q square sine square theta आ गया। बस कुछ नहीं अब करना है, अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि सर जी अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा, अब थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन कैलकुलेशन हम लोग करते हैं। कैलकुलेट क्या करेंगे, यहाँ आप देख सकते हो इसको अगर ए मानेंगे और प्लस इस पूरे को पूरा को बी मान लेंगे तो ए प्लस बी का यहाँ पे होल स्क्वायर आ जाएगा, और ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या आ जाता है, A square plus B square plus two A B, isn't it. तो मैं देखो यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब पी का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब क्यू स्क्वायर और कॉस थीटा का स्क्वायर, क्योंकि ये पूरा का पूरा बी है मेरा Q cos theta, A square plus B square plus two A B, two A के जगह में पी और बी के जगह में क्यू कॉस थीटा, तो ये पूरा का पूरा ए प्लस बी के होल स्क्वायर में मेरा आ गया। चलिए ठीक है सर, और जो मेरा बचा था ये वाला चीज़, उस चीज़ को मैंने यहाँ पे लिख दिया हूँ, तो ये चीज़ हो गया। अब यहाँ पे और एक चीज़ नजर आ रहा है, जब मैं इतना कर दिया हूँ सिंप्लीफाई, तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ भी आ रहा है मेरा Q square cos square theta, ठीक है, और यहाँ आ रहा है Q square sine square theta, दो ये दोनों मेरा सेम आ रहा है, क्यू स्क्वायर और क्यू स्क्वायर के दोनों को एक साथ मैंने कर दिया हूँ। मैं क्या किया हूँ यहाँ पे, पहले लिखा हूँ पी का पी स्क्वायर, फिर लिखा हूँ Q square cos square theta और Q square sine square theta को सामने में कर दिया हूँ, साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा, और two P Q cos theta को मैं यहाँ लिख दिया हूँ, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आप देख सकते हो कि क्यू एस आर और क्यू स्क्वायर को मैं कॉमन ले सकता हूँ, और जब मैं क्यू स्क्वायर क्यू स्क्वायर को कॉमन लूँ तो sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो उसका वैल्यू वन आ जाएगा। अगर मैं इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखो यहाँ से मैं ये बोल सकता हूँ ना, ये जो चीज़ बच्चा वाला चीज़ है आप लोग को पता होना चाहिए, है ना। मैंने क्या करा है, यहाँ से मैंने इन दोनों से मैं बात करूँ, इन दोनों से क्यू स्क्वायर को मैं कॉमन ले लिया, क्यू स्क्वायर को कॉमन लूँगा तो बचेगा क्या, साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। और आपको पता है ट्रिगोनोमेट्री के फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta equal to one, rule होता है trigonometry rule, sine square theta plus cos square theta equal to one. तो मैं इस पूरे को काट के मैं वन कर सकता हूँ, मतलब बचेगा क्या, ओनली क्यू स्क्वायर बचेगा। तो देखो यहाँ से मेरा पी स्क्वायर से पी स्क्वायर आ गया, ठीक है, इसके नीचे वाला मैं बात कर रहा हूँ, पी स्क्वायर से पी स्क्वायर आ गया, ये पूरा से मेरा बचेगा ओनली क्या, क्यू स्क्वायर, तो ओनली क्यू स्क्वायर यहाँ बचा और बाकी two P Q cos theta यहाँ पे मेरा आ गया ये चीज़, ठीक है, इतना मेरा बचा। तो फाइनल जब मेरा इतना बचा तो बस अब कुछ नहीं करना है। अब जो आर स्क्वायर था उस आर स्क्वायर को हटा के यहाँ पे रूट अंडर चढ़ा दो, तो जैसा आप यहाँ पे रूट अंडर चढ़ाओगे you will get the final resultant of two non parallel concurrent force. तो यहाँ पे मुझे मिल गया resultant equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डेरिवेशन याद रहे ना रहे, क्या किए रहे ना रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर दो नॉन पैरेलल फोर्स का आपको कनकर मतलब रिजल्टेंट पूछे तो आपको बताना P root under R equal to root under P square plus Q square plus two P Q cos theta. आप मेरे सामने दो तीन बार रटो, याद होना चाहिए, ये पूरी तरह से याद होना चाहिए, ये नहीं भूलना चाहिए। याद करो आर इक्वल टू करो root under P square plus Q square plus two P Q cos theta, P square plus Q square plus two P Q cos theta. Cos theta होता है एकदम रट लो, कॉस थीटा होता है, एक बार क्यू स्क्वायर लेना है, एक बार पी स्क्वायर लेना है, टू पी क्यू लेना है, ठीक है। जैसे होता है ना ए स्क्वायर ले लो plus B square plus two A B, खाली कॉस थीटा आपको याद यहाँ पे रखना है। चलिए तो रिजल्टेंट हम लोग को समझ में आ गया कैसे आया सर जी, और बाकी सारा चीज़ जो है जो इंपॉर्टेंट है वो सभी चीज़ को आप इस फिगर से समझ सकते हो। चलिए now we are going to discuss about the direction of the resultant. क्यों सर? क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे हम लोग फोर्स फाइंड आउट कर रहे हैं, फोर्स का टू नॉन पैरेलल फोर्सेस का रिजल्टेंट, तो बेसिकली तो फोर्स है, और फोर्स मेरा है वेक्टर क्वांटिटी। क्या है मेरा? वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर में क्वांटिटी में मेरा मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी जरूरत पड़ता है। तो अभी जो हम लोग वैल्यू निकाले वो बेसिकली मैग्नीट्यूड है, मतलब वैल्यू है। तो मुझे वैल्यू ऑफ द रिजल्टेंट पता चल गया, अब डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट पता करेंगे। अब रिजल्टेंट का डायरेक्शन, तो रिजल्टेंट क्या है आपको याद होगा, वो डायगोनल है, पैरेललोग्राम का डायगोनल है, तो वो किस डायरेक्शन पे जा रहा है, तो यहाँ पे रिजल्टेंट मेरा क्या है, तो आप बोलेंगे सर जी ये तो रिजल्टेंट मेरा ये वाला चीज़ है। अगर मैं किस कलर से दिखाऊं, चलो मैं मान लो ग्रीन से यहाँ दिखाता हूँ, रिजल्टेंट तो मेरा आ रहा है, ये जा रहा है, तो डायरेक्शन मेरा इस डायरेक्शन पे जा रहा है। अब देखो ऊपर तरीका से जा रहा है, तो वो जो डायरेक्शन जा रहा है वो कितना एंगल बना के जा रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ, तो हॉरिजॉन्टल मेरा क्या है, ये वाला लाइन है, तो हॉरिजॉन्टल के साथ ये कितना एंगल बना रहा है, उस, इसको हम लोग फाई से यहाँ दिखा रहे हैं। किसको दिखा रहे हैं? फाई से दिखा रहे हैं। एक चीज़ याद रखना, यहाँ पे एक आ जाता फाई और एक आ जाता थीटा। थीटा दो फोर्सेस के बीच का एंगल ले रहे हैं और फाई जो वो रिजल्टेंट का हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल ले रहे हैं। जैसे देखो यहाँ पे उस चीज़ को दिखाया गया है। चलो मैं इस चीज़ को अगर मैं फिर से यहाँ पे रिमूव करके आप लोग को यहाँ पे बताऊँ तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। देखो दो एंगल का हम लोग बहुत बार डिस्कस करेंगे, इसीलिए इसको मैं अच्छी तरह से बता देता हूँ, आप लोग को कंफ्यूज मत होइएगा। एक मेरा फोर्स जा रहा था यहाँ से इस तरह करके, दैट इज योर क्यू. एक मेरा फोर्स जा रहा है, एक सेकंड, एक जा रहा मेरा क्यू और एक फोर्स मेरा क्या जा रहा पी। एक सेकंड रुकिए, फिर से मुझे ड्रॉ करने दीजिए। हाँ, एक मेरा जा रहा है, एक हो गया और ये मेरा दूसरा हो गया। एक जा रहा क्यू मेरा फोर्स और एक मेरा जा रहा पी फोर्स, ठीक है। दोनों मेरा वेक्टर क्वांटिटी है इसलिए एरो लगा दिए, ठीक है सर जी। अब देखो एक पूछेगा आपको दो फोर्सेस के बीच का एंगल कितना रहेगा, तो उसको मैं यहाँ पे लेकर चल रहा हूँ थीटा। क्या उसको लेकर चल रहा हूँ यहाँ पे? थीटा लेकर चल रहा हूँ। तो थीटा बेसिकली क्या है, दो फोर्सेस के बीच का एंगल। लेकिन अगर बोलेंगे सर रिजल्टेंट कहाँ मुझे मिला, तो आप बोलेंगे सर रिजल्टेंट जो है इसके बीच में डायगोनल कहीं मुझे मिला था, ये मेरा मिला था रिजल्टेंट। तो बोलेगा अब रिजल्टेंट जो है वो हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बना रहा है, यानी कि डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट. तो ये हम लोग बताते हैं फाई से। तो याद रखना फाई बेसिकली क्या है, रिजल्टेंट का एंगल है हॉरिजॉन्टल के साथ, और थीटा क्या है, दो फोर्सेस के बीच का एंगल है। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ थीटा का, यानी कि थीटा किस थीटा का, यहाँ पे अगर बात करेंगे तो ये जो रिजल्टेंट बना रहा है ना हॉरिजॉन्टल के साथ, वो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जो कि यहाँ पे थीटा से दिखाया गया। तो मुझे अब ये फाइंड आउट करना है। अब ये कैसे हम लोग फाइंड आउट करेंगे, चलिए मैं बताता हूँ यहाँ से। अब हम लोग नेक्स्ट पेज चलते हैं।
उसके बारे में यहाँ डिस्कस कर, करते हैं। तो मुझे अब क्या चाहिए, अगर थोड़ा सा मैं यहाँ आ जाऊँ तो अब मुझे क्या चाहिए, तो अब आप बात करोगे सर मुझे अब चाहिए टेन फाइव, अब मुझे चाहिए यहाँ पे टेन फाइव। तो अगर मैं टेन फाइव इक्वल टू निकालूँ तो टेन थीटा इक्वल टू होता क्या, तो आप बोलोगे सर टेन थीटा इक्वल मैं बात करूँ, एक सेकंड, अगर मैं आप लोग खुद बोलो, चलो बताइए तो टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाता है। अच्छा एक आपका फॉर्मूला हम लोग पढ़े होंगे आप लोग टेंथ में, पंडित बिहारी प्रसाद हरी हरी बोल, ठीक है, हरी हरी बोल। तो ये हम लोग टीचर बताते थे, कोई बोलता है कि पंडित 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 ने बोला पंडिताइन से हरी हरी बोल, तो आप जैसे रखो याद रखो। कहने का मतलब क्या है, इस तरह करने के बाद इस तरह बॉक्स बना लेते थे और बोलते थे ये साइन के लिए है, ये कॉस के लिए है, ये टेन के लिए, ये कॉसेक के लिए है, ये सेक के लिए है और ये कॉट के लिए। मतलब साइन के लिए पी बाई एच, कॉस के लिए बी बाई एच और टेन के लिए पी बाई बी। उस तरह कोसेक के लिए जस्ट अपोजिट जाएंगे, एच बाई पी, सेक के लिए एच बाई बी और कॉट के लिए पी बाई बी। और यहाँ पे एच पी क्या परपेंडिकुलर, बी क्या बेस और एच क्या हाइपोटेनियस है, ठीक है। तो टेन का अगर बात करेंगे तो देखो टेन इक्वल टू क्या आ जाता था, tan equal to P by B आएगा, क्या आएगा P by B, okay P by B आएगा, पी बाई बी आएगा। ये हाइपो हम लोग पाइथागोरस प्रमेय यूज करते थे, ठीक है। तो क्या मुझे मिला कि tan equal to sir P by B, यानी कि perpendicular upon P by B मतलब बेस। अच्छा ठीक है सर, पी बाई बी होगा, पी बाई बी प्रसाद हरी हरी बोल, पी बाई बी सही है, सही पी बाई बी ही होगा, ठीक है, पी बाई बी। अब बात करते हैं पी, देखो तो कहाँ आ रहा है, पी इस ट्रायंगल के लिए कहाँ आ जाएगा, तो अगर मैं पी का बात करूं तो देखो यहाँ पे सी डी आएगा, सी एन डी जो है ये आएगा। एंड अगर मैं बात करूँगा यहाँ से क्या है भाई, पी बाई बी, बी क्या आएगा, ओ डी आएगा, पी बाई क्या आ जाएगा, O D, O N D, क्योंकि अब मुझे इस ट्रायंगल के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि हम मुझे फाइव एंगल लेना है। और you know that कोई भी जो ट्रायंगल बनता है जिस एंगल को ले रहे हैं उसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है। मतलब ये जो यहाँ पे हम लोग किसको लेना, फाइव को ले रहे हैं, तो ये जो फाइव है यहाँ से फाइव के जस्ट सामने वाला यहाँ पे परपेंडिकुलर हो जाएगा और नीचे वाला मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मेरा बेस हो जाएगा और ये तो हाइपोटेनियस है ही मेरे यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो टेन निकाल रहे हैं, टेन क्या था मेरा अभी, हम बोले पी बाई बी, तो पी क्या लिए थे सी डी बाई बी, यानी कि क्या हो जाएगा ओ डी। तो यहाँ पे क्या लेंगे, C D by O D लेंगे, क्या लेंगे समझ आया, यहाँ पे C D by O D लेंगे। तो देखो सेम वही चीज़ यहाँ पे लिया गया है। तब आ जाओ यहाँ पे, अगर मैं यहाँ देखो C D by O D है, क्या है मेरा C D by O D है, बस इतना समझ गए, बाकी खेल खत्म और यहाँ पे कुछ भी नहीं है। बाकी क्या है, बाकी यहाँ पे देख सकते हो कि सर जी यहाँ पे सी डी इक्वल टू तो सी डी पुट कर देंगे, लेकिन ओ डी इक्वल टू देखो तो भाई ओ डी यहाँ पे क्या है, तो सर ओ से लेकर अगर डी का मैं बात करता हूँ तो ये O B plus B D है, समझ रहे हो ना मेरी बात की नहीं। यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे O B plus B D, क्योंकि यहाँ पे बी भी आ रहा, ओ आ रहा, डी आ रहा, तो मैं ये कर सकता हूँ कि क्या मैं लिख दिया यहाँ पे O B plus B D. और अगर मैं बात करूं ओ बी, ओ बी देखो तो ओ बी इक्वल टू क्या है, तो सर जी यहाँ पे O B equal to P है, तो O B equal to P, लेकिन बी डी, तो बी डी तो पहले हम लोग निकाल चुके हैं ना, थोड़ा सा यहाँ से देखो तो बी डी इक्वल टू क्या निकाल से क्यू कॉस थीटा, तो उसको वैल्यू पुट कर देंगे बस, और क्या है यहाँ पे जो वैल्यू दिया गया बस उसको अब हम लोग पुट करते हैं, हम लोग यहाँ पे चलेंगे। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि मैं यहाँ पे O B equal to P put कर दिया यहाँ पे, और B D equal to Q cos theta put कर दिया। और अब बात करेंगे सी डी, तो सी डी भी तो हम लोग निकाल चुके हैं पहले ही ना, देखो तो सी डी भी निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे सी डी इक्वल टू क्या निकाले थे, क्यू साइन थीटा, इसीलिए इसको हाईलाइट कर दिए थे ग्रीन और येलो से, मुझे पता था फिर से जरूरत पड़ेगा। तो बी डी भी निकाल चुके थे और आपका सी डी भी निकाल चुके थे, तो बी डी इक्वल टू हो जाएगा Q cos theta, C D equal to Q sine theta. तो देखो यहाँ पे C D equal to Q sine theta और B D equal to Q cos theta और बाकी O D equal to P था। तो बस इतना जब भी वैल्यू आप पुट कर दोगे तो बस यही आपका आंसर ही है, यही आपका टेन फाइव हो जाएगा। एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे है, एक चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है कि जब मैं यहाँ पे रिजल्टेंट फाइंड आउट कर रहा था, अगर मैं यहाँ पे रिजल्टेंट फाइंड आउट कर रहा था, मतलब रिजल्टेंट बोल रहे थे, जब मैं यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट देख रहा था, फाई का देख रहा था, यानी रिजल्टेंट हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बना रहा है, तो मैं इस वाले को लिया था, हॉरिजॉन्टल लिया था। आप चाहे तो रिजल्टेंट का अगर मैं इस वाले को लेता तो क्या सर नहीं निकलता, रिजल्टेंट इसके साथ कितना मेरा एंगल बना रहा फाई, बिल्कुल उसके साथ भी आप निकाल सकते हो। अभी मैं हॉरिजॉन्टल लेके चल रहा हूँ, आप चाहो तो ऊपर वाला लेना, हॉरिजॉन्टल मेरा ईजी पड़ता है इसलिए हॉरिजॉन्टल लेके चले हैं, ठीक है। उसके अगर मैं ऊपर वाले को लेता फाई तो यहाँ के लिए मुझे इक्वेशन क्या चेंज होता है, ये जो है ना Q sine theta divide by P plus Q cos theta, इसका वैल्यू थोड़ा चेंज आ जाता, कुछ और आता, क्या आता, कुछ और आता, लेकिन मैं चला हूँ हॉरिजॉन्टल वाला लेके, तो जब भी मैं बताऊंगा वो हॉरिजॉन्टल लेके चलूंगा इजी के लिए, जरूरत पड़ा तो मैं आपको डेरिवेशन करा दूंगा। तो यहाँ से मुझे पता चल गया डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट, मतलब रिजल्टेंट हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बना रहा है, जिसको हम लोग टेन फाइव से यहाँ से दिखाएं। चलिए ये मेरा पता चल गया। और ये दोनों बाबू वेरी वेरी वेरी, जितना वेरी लिखो उतना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये दोनों। अब देखो इतना जो सीखें, जो हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट किए direction value of the resultant यानी magnitude of the resultant and direction of the resultant. तो अब इसका हम लोग कंक्लूजन निकालते हैं, निष्कर्ष क्या निकला। तो निष्कर्ष का मैं कुछ आपको बताता हूं तरीका कि क्या क्या आपको एग्जाम में पूछा जाता है इससे। देखो पहला ये चीज है कि अगर मैं एक पहला मैं ये करता हूं कि मैं दो फोर्सेस को लिया हूं, ठीक है, ये मेरा देखो एक क्यू फोर्स है और एक मेरा एक पी फोर्स है। मैं यहाँ पे कंक्लूजन का बात कर रहा हूँ जहाँ से आपको जिस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है घुमा पे। तो एक क्यू फोर्स है यहाँ पे, एक पी फोर्स है, लेकिन आप देख रहे हो कि इसके बीच के एंगल मेरा 90 डिग्री है, ये 90, थीटा का वैल्यू 90 है, क्या थीटा इक्वल टू 90 है, थीटा आप समझ रहे हो, थीटा मतलब दो फोर्सेस के बीच का एंगल यहाँ पे दिया गया है 90, 90 दिया गया, ठीक है सर। तो अगर यहाँ पे थीटा का वैल्यू मैं 90 बोल सकता हूँ, तो आपको पता है रिजल्टेंट क्या होता है सर, रिजल्टेंट होता है मेरा पी स्क्वायर, रूट अंडर होता है P square plus Q square plus two P Q cos theta, यही तो होता है ना।
तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना, अच्छा ये किस लिए आया था सर, ये रिजल्टेंट कब आया था? तो सर आप बोलेंगे सर जी ये रिजल्टेंट तब आया था जब P और Q जो था, यहाँ पे अगर मैं Q और P को लेता हूँ तो वो सर कुछ एंगल में था, लेकिन वो मेरा 90 से कम था, ये 90 से मेरा कम था, ये मेरा क्या था, लेस देन 90 था, इजंट it? समझ रहे हो कि मेरी बात नहीं? अब देखो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे P एंड Q का, तो आपका 90 से कम था, थीटा का वैल्यू, थीटा का वैल्यू 90 से कम है, लेकिन यहाँ जो बात हो रहा है यहाँ क्या लिया लिया गया है, 90 ले लिया गया। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना, थीटा के जगह में आपको बस 90 वैल्यू पुट कर देना, मतलब जहाँ पे कॉस थीटा है वहाँ के जगह पे आपको 90 वैल्यू पुट कर देना और आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, आंसर आ जाएगा। अब देखो खुद ही देखो, अगर मैं यहाँ पे कॉस थीटा के जगह में 90 वैल्यू पुट कर देता हूँ तो यूँ बता, आप बताइए कि कॉस 90 का वैल्यू क्या होता है, तो आप बोलोगे सर कॉस 90 का वैल्यू होता है जीरो। तो जब जीरो होगा तो ये पूरा का पूरा वैल्यू को ये जीरो कर देगा, ये क्या कर देगा, पूरा का पूरा वैल्यू जीरो कर देगा, बचेगा ओनली क्या, P square plus Q square. तो रिजल्टेंट क्या मिलेगा मुझे, मुझे मिलेगा P square plus Q square root under में, बाकी पूरा का पूरा जीरो हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि कॉस 90 का वैल्यू जीरो होता है। समझ आई मेरी बात? अब बात करते हैं क्या resultant, direction of the resultant, मतलब टेन फाइव का वैल्यू, टेन फाइव का वैल्यू क्या होगा? तो अकॉर्डिंग टू अगर मैं बात करूंगा फॉर्मूला, मुझे पता है कि sir tan phi equal to होता क्या है मेरा, Q sine theta divide by हो जाता है मेरा क्या, P plus Q cos theta, यही तो होता है ना सर। अभी जस्ट मैंने कहा था कि थीटा का वैल्यू तो 90 पुट करेंगे, तो जब मैं यहाँ पे पुट करूंगा साइन थीटा का, साइन 90 का वैल्यू, तो आप देखो यहाँ पे लिख दिए साइन 90 का वैल्यू होता है 1, तो ये पूरा का पूरा वैल्यू तो हो जाएगा मेरा 1, लेकिन कॉस 90 का वैल्यू हो जाता है 0, यानी कि पूरा का पूरा ये वैल्यू कट के हो जाएगा 0। तो ऊपर बचा क्या, ऊपर बचा ओनली क्यू, क्योंकि क्यू इंटू अगर 1 करेंगे तो क्यू ही बचेगा, और नीचे क्या बचा, ओनली पी बचा, मतलब tan tan phi equal to आएगा क्या, ओनली आएगा क्यू डिवाइड बाई पी। इसीलिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं टेन फाई इक्वल टू क्या लिखा हूँ। टेन फाई इक्वल टू मैंने क्या क्या यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे मैंने जस्ट लिखा है आपका क्यू बाई पी। तो रिजल्टेंट आएगा क्या, ये चीज आएगा, ये आएगा। अब देखो यहाँ पे कुछ भी होगा, आपको बस खाली थीटा का वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो आपको उसी, यानी कि ये एक ये वाला फॉर्मूला का वैल्यू, एक सेकंड, आपको किन किन दो चीज़ों का यूज़ करोगे, एक टेन फाइव वाला यूज़ करोगे डायरेक्शन के लिए, और आप एक रिजल्टेंट के लिए इसका वैल्यू पुट करोगे। यहाँ पे थीटा का वैल्यू जो भी दिया रहेगा उसका वैल्यू पुट करके आप फाइंड आउट कर सकते हो रिजल्टेंट। समझ आए मेरी बात? चलिए अब इस सभी चीज़ को मैं हटाता हूँ। तो हम लोग यहाँ पे कंक्लूजन पे ये देखें कि उसी फॉर्मूला का यूज़ करके हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं जो भी दिया रहेगा एंगल वगैरह। तो यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे ये तो कन्फ्यूजन नहीं है ना कि थीटा क्या है और 90 क्या है। देखो ये मैं बात करूंगा अगर P and Q, तो ये दोनों फोर्स के बीच का जो एंगल है वो थीटा दिया गया है, लेकिन जो मेरा रिजल्टेंट बन रहा है, मान लो रिजल्टेंट मैं ग्रीन से दिखा रहा हूँ, ये रिजल्टेंट मेरा बना है रिजल्टेंट, तो रिजल्टेंट जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल बना रहा है वो मेरा यहाँ पे फाई है। 90 बेसिकली बता रहे हैं पी एंड क्यू के बीच का एंगल है, है ना, वो चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पे एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं 90 को हटा के थीटा इक्वल टू पुट कर देता हूँ, ठीक है। इस चीज़ को पहले हटाता हूँ, नहीं तो आपको लगेगा कि ये बना रहा है एक सेकंड, तो यहाँ पे कर देता हूँ कि थीटा इक्वल टू 90 डिग्री। अब ठीक है, थीटा इक्वल टू 90, क्योंकि आप खुद ही देखो ना, अगर मैं बात करूँ रिजल्टेंट जो फाइव बना रही है तो 90 हो ही नहीं सकता ना, ये तो टिल्ट है तो 90 तो नहीं होगा, कि 90 क्या आता है, एक दूसरे को परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया पहला तरीका। अगर आपको बोलेगा रिजल्टेंट एंड मतलब डायरेक्ट, ये क्या हो गया basically value of the resultant, value of resultant, और ये क्या हो गया डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट, ठीक है। चलिए ये हम लोग सीख लिए हैं सर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो मैं बहुत ही प्यार प्यार से बता रहा हूँ, एकदम धीरे धीरे से बता रहा हूँ हर वो चीज़ जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हम लोग देखें, जब दो फोर्स के बीच का एंगल कितना लेंगे हम लोग, 90 ले लेते हैं, तब टेन फाइव एंड रिजल्टेंट का क्या वैल्यू आएगा, ठीक है। बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज चलते हैं। एक पहला कंक्लूजन देखें, अब सेकंड कंक्लूजन ये देखते हैं कि मैंने जब कहा था ना कि अगर मैं फाई का वैल्यू जो लेता हूँ उसको चेंज करता हूँ तो कैसे होगा, समझो मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ। मैं यहाँ पे सिंपल ये बोल रहा था, मैं आपको अलग, चलो नीचे में देखो ये क्यों हुआ आया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो पहला मैं केस लेता हूँ, अभी कंक्लूजन देख रहे हो वही resultant R equal to root under P square plus Q square plus two P Q cos theta और tan phi equal to Q sine theta divide by P plus Q cos theta. उसी पे हम अलग अलग बता रहे हैं कि मान लेते एक मेरा फिर से वही एक क्यू फोर्स था और एक मेरा पी फोर्स था, क्यू एंड पी फोर्स था, रिजल्टेंट और इसके बीच का एंगल क्या है, मान लो हम लोग ले लिए थीटा। अब बात करते हैं रिजल्टेंट का, रिजल्टेंट कहाँ आएगा, बीच में डायगोनल आता था मेरा रिजल्टेंट, और रिजल्टेंट मेरा हॉरिजॉन्टल के साथ मान लेते हैं कि फाई एंगल बना रहा है, बोल सकते हैं सर हम लोग, बिल्कुल बोल सकते हैं सर, ठीक है। अब इसके बाद मैं बोलूंगा कि सर जी ये बताइए कि रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर आप कितना बार बता चुके हैं, रूट अंडर हो जाएगा P square plus Q square plus two P Q cos theta. लेकिन अगर मैं बात करूंगा टेन फाई का वैल्यू कैसे लिखते हैं सर, तो ये याद रखना, यहाँ पे मैं बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिक का मैं बता रहा हूँ कि कैसे आप लिखोगे। देखो जो रिजल्टेंट को टच नहीं कर रहा है ना, अब बताओ जब मैं डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट बता रहा था तो ये रिजल्टेंट है किसके साथ टच कर रहा है, हॉरिजॉन्टल के साथ पाई बना रहा है। ये जो फाई बना रहा है किसके साथ बना रहा है, हॉरिजॉन्टल के साथ टच कर रहा है। टच किसको नहीं कर रहा, तो आप बोलेंगे सर क्यू को टच नहीं कर रहा है, तो आप क्यू यहाँ पे लिखोगे, क्या लिखोगे, क्यू पहले लिखोगे और लिखोगे पहले साइन थीटा। और एक चीज़ बताइए, अगर आपको कभी ये चीज़ आपको पता है कि नहीं कि इस तरह से अगर कोई एफ फोर्स मेरा जा रहा है, एक एंगल में जा रहा है, हॉरिजॉन्टल के साथ कैसा बना रहा है, एक एंगल में जा रहा है, मान लो थर्टी डिग्री एंगल बना रहा है, तो आपको ये चीज़ पता नहीं, इसका रिजोल्यूशन हम लोग करते हैं फोर्स का, कैसे रिजोल्यूशन करते हैं वो थोड़ा सा जानो, आप लोग को समझ आएगा मैं क्या बताना चाह रहा। रेजोल्यूशन एक होता है हॉरिजॉन्टल, एक होता है वर्टिकल में हम लोग रेजोल्यूशन करते हैं, इसको रिजॉल्व करते हैं। तो जो एंगल जिसके साथ सटा हुआ है ना वो वहां पे कॉस आता है, मतलब यहां से देखो हॉरिजॉन्टल के सटा हुआ तो ये आएगा एफ कॉस थर्टी डिग्री और ऊपर जाएगा एफ साइन थर्टी डिग्री। समझ आया साइन ऊपर क्यों हो, क्योंकि उधर सटा हुआ एंगल मेरा नहीं था, ये जो एंगल थर्टी डिग्री बना रहा था ये हॉरिजॉन्टल के साथ मेरा बना रहा था फोर्स, इसीलिए यहाँ पे कॉस आया। अब देखो इसको मैं पूरा का पूरा रिवर्स करके सिर्फ एक चेंज कर देता हूँ कि अब एंगल हम लोग दे लेते हैं थर्टी किसके साथ बनाएगा वो मैं यहाँ पे कर देता हूँ कि थर्टी इस बार जो है वो वर्टिकल के साथ बना रहा है, ठीक है। अब जो है एक सेकंड एंगल को यहाँ हटा रहा हूँ इस तरह से, अब इसके साथ थर्टी बना रहा है, ठीक है। या फिर मैं पूरा हटाता हूँ और समझो कि इस बार जो ये एफ फोर्स है वो वर्टिकल के साथ थर्टी बना रहा है। अब जब इसको हम लोग फिर से रिजोल्व करेंगे हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में, तो ये हॉरिजॉन्टल वाला कंपोनेंट और ये वर्टिकल वाला कंपोनेंट। अब बताइए कॉस किधर आएगा, कॉस आएगा ऊपर वाला में, मतलब अब आएगा एफ कॉस थर्टी। क्यों? क्योंकि अब वर्टिकल के साथ थर्टी डिग्री एंगल बना रहा है फोर्स मेरा, और जो हॉरिजॉन्टल वाला आ जाएगा वो क्या आएगा, एफ साइन थर्टी आ जाएगा। ये चीज़ आप लोग को रट लेना है, जिसके साथ एंगल बनाता है उसको कॉस लेते हैं। चलिए अगर ये समझ में आ गया, अब देखो आपको ट्रिक यहाँ पे काम कर जाएगा। तो मैं यहाँ बोल रहा था कैसे इसको लिखेंगे, तो टेन फाइव इक्वल टू, देखो ये फाइव किसके साथ टच कर रहा है, हॉरिजॉन्टल के साथ फाइव रिजल्टेंट टच कर रहा है, तो किसको टच नहीं कर रहा है, पी के साथ टच कर रहा है ना, पी, पी जो दो ही तो फोर्स है ना, क्यू फोर्स है एक पी फोर्स है, पी फोर्स के साथ टच कर रहा है, क्यू के साथ टच नहीं कर रहा है, तो हम लोग जिसको टच नहीं कर रहा उसको लिखेंगे। तो देखो जिसके साथ टच कर रहा वो कोस होगा, जिसके साथ टच नहीं कर रहा उसको साइन होगा, यानी कि ये वाला कंपोनेंट साइन वाला होगा क्योंकि इसको टच नहीं कर रहा। तो मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं tan phi equal to Q sine theta divide by, एक बार क्यू साइन थीटा लिखना और जस्ट नीचे में एक बार क्यू उसी को कॉस थीटा लिख देना है। तो मैं यहाँ पे एक बार कर दिया क्यू कॉस थीटा, समझ आए, एक बार साइन थीटा एक बार कॉस थीटा, और जो जिसको टच कर रहा है उसको सिर्फ नीचे में लिख देना है, जिस उस फोर्स को लिख देना है, मतलब पी को टच करा तो पी प्लस कर देना, आपका काम हो गया। देखो यही चीज जो है यहाँ पे बताया गया, यही चीज को यहाँ पे बताया गया पह-, पहला वाला में। अब सेकंड वाला क्या है समझो, अब मान लेते हैं कि यहाँ पे एक चीज चेंज कर देते हैं, यहाँ पे क्यू ना रख के, ठीक है, एक सेकंड ये पूरा रहने दीजिए इसी तरह करके, और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ये क्यू ना रख के इसको पी बना देते हैं और इसको पी ना रख के क्यू बना देते हैं। तो इ-, ऊपर वाले को हम लोग लिए थे पी, तो इस बार लेते हैं इसको पी और इसको लेते हैं क्यू, ऑपोजिट कर दिए। अब देखो इसको कैसे लिखें, देखो रिजल्टेंट मेरा चेंज नहीं होगा, रिजल्टेंट जैसा था वैसा ही रहने वाला है, चेंज होगा मेरा टेन फाइव, क्योंकि हम लोग टेन फाइव में क्या फाइंड आउट करते हैं, direction of the resultant, resultant का डायरेक्शन। तो भाई हम लोग हॉरिजॉन्टल लेके चले हैं ना, तो पहले था, पहले ये पी था, लेकिन अब क्यू हो गया, तो अब ऑब्वियसली बात है डायरेक्शन तो रिजल्टेंट चेंज हो जाएगा, क्योंकि हॉरिजॉन्टल के साथ इस बार अब क्यू आ गया। अब देखो कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे इस बार, अगर मैं यहाँ से फिर से करता हूँ टेन फाइव इक्वल टू, तो आपको पता है क्या करते हैं सर, जो टच नहीं करता है रिजल्टेंट उसको पहले लिखते हैं। तो यहाँ देखो टच क्या नहीं कर रहा, पी नहीं टच कर रहा है, और जो टच नहीं कर रहा उसको साइन लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे, पी साइन थीटा कर दो पहले, और आपको पता है जस्ट नीचे में कहा था आपको पी साइन थीटा, तो पी नीचे में कॉस थीटा एक बार लिख दीजिए, तो पी कॉस थीटा यहाँ पे लिख दिए, और जिसको टच कर रहा है उसको बस यहाँ पे लिख देना, तो किसको टच कर रहा, क्यू को, तो यहाँ पे कर देंगे क्यू प्लस, बस आपका आ गया। समझ आई मेरी बात? इस तरीके से आपको जो है यहाँ पर लिखना है, समझ आए? तो ये दोनों चीज को यहाँ पे बताया गया। सेकंड वाला देखो, यही चीज जो है यहाँ पे जो मैंने बताया वही चीज को यहाँ पे बताया गया है। रिजल्टेंट चेंज नहीं होगा क्योंकि रिजल्टेंट से एंगल से कोई डिफरेंट नहीं उसका करता है, ठीक है। तो अब ये मैं इस दोनों चीज को हटा देता हूँ और यही दोनों चीज जो है वहां पे बताया गया, ठीक है। चलिए, और जो मैंने वेब सीरीज कहा, क्या कोई बच्चा देखा कि नहीं?
अभी तक आप लोग कमेंट तो किए नहीं है, मैं देखूंगा, मैं शायद दे, देखा नहीं हूँ। चलिए डियर, अब समझ आया आप लोगों को कैसे फाइंड आउट करना है डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट। ये पता है ना, वैल्यू ऑफ द रिजल्टेंट है यार, और ये क्या डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट। तो direction of the resultant change होगा, टेन फाइव चेंज होगा अगर मेरा फोर्स चेंज होता है। तो यहाँ पे यही करेगा ना, कहीं ए दे देगा, बी दे देगा, ये सारा चीज़ चेंज करेगा। चलिए इतना चीज़ हम लोग समझ गए। और कुछ देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन पूछता है कि बताइए थीटा के किस वैल्यू में मेरा रिजल्टेंट मैक्सिमम या मिनिमम मिलता है। मैं क्या कर रहा हूँ, थीटा के किस वैल्यू में, अभी इस चीज़ को नहीं ध्यान देना है, ये बाद में आपका आएगा रिजल्ट फाइंड आउट होगा, ये भी नहीं पता आपको। अगर मैं क्वेश्चन ये पूछूँ कि बताइए रिजल्टेंट मुझे मैक्सिमम चाहिए या फिर रिजल्टेंट मुझे मिनिमम चाहिए, मतलब सबसे ज़्यादा रिजल्टेंट वैल्यू कब मिलेगा दो फोर्सेस के बीच का, और सबसे कम मेरा वैल्यू रिजल्टेंट कब होगा जब थीटा का वैल्यू क्या रखेंगे। तो ऑब्वियसली बात है थीटा का वैल्यू जैसे मान लो यहाँ एंगल इतना लिए, फिर ऊपर चल गए 90 डिग्री, फिर यहाँ पे 270 ले लेंगे, 180 ले लेंगे, इस तरह घूमेंगे 360, एंगल बढ़ाते जाएंगे दोनों फोर्सेस के बीच का। तो ऑब्वियसली बात है उससे उसका कहीं ना कहीं मेरा रिजल्टेंट तो वैल्यू चेंज होगा, होगा कि नहीं, बिल्कुल होगा सर। आप समझ रहे हो ना मेरी बात क्या बोल रहे हैं। देखो मैं ये कह रहा हूँ कि रिजल्टेंट कैसे आ रहा था, तो सर एक ले लेते थे हम लोग यहाँ पे पी फोर्स और एक लेते थे हम लोग क्यू फोर्स, और इसके बीच में कुछ ना कुछ हम लोग थीटा लेते थे, इसी चलते मेरा रिजल्टेंट आता था। अब यहाँ पे मान लेते हैं कि पी को मैं क्या करता हूँ, पी थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, मतलब अब जो है ये क्यू मेरा था और पी फोर्स को मैं यहाँ ले लिया, तो इस बार 90 डिग्री ले लिए थीटा का वैल्यू, तो ऑब्वियसली बात है अब मेरा रिजल्टेंट चेंज होगा। 90 ना लेके अब हम लोग थोड़ा सा और और थोड़ा बढ़ा देते हैं, मान लो 120 कर दिए, अब अब जो थीटा का वैल्यू है वो कितना होगा, 120 हो गया, तो ये मेरा पी था, तो अब वैल्यू रिजल्टेंट चेंज हो जाएगा। 120 ना लेके इस बार मैं 180 ले लेता हूँ, क्या कर लेता हूँ 180, मतलब क्यू उधर है तो पी इधर है और इसके बीच का एंगल कितना आ गया, थीटा इक्वल टू आपका 180 आ गया, तो अब रिजल्टेंट चेंज होगा, क्योंकि समझो root under P square plus Q square plus two P Q cos theta, तो थीटा का वैल्यू जैसे जैसे चेंज हो रहा है 30, 60, 90, 180, तो ऑब्वियसली बात है पूरा रिजल्टेंट का वैल्यू चेंज होगा। तो आपको ये बोला कि बताइए कब मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा रिजल्टेंट का और कब मुझे मिनिमम वैल्यू मिलेगा रिजल्टेंट का, ये आपको बोल रहा है। अब देखो अगर मैं थोड़ा सा दिमाग लगाऊं ये बताने से पहले तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि सर जी एक चीज़ बताइए, अगर पी फोर्स मेरा इस डायरेक्शन पे जा रहा है और क्यू फोर्स भी इसी डायरेक्शन पे जा रहा है, मतलब दोनों फोर्स को लेटा दिए, एक दूसरे के एक के ऊपर एक को हम रख दिए, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ थीटा का वैल्यू तो सर जीरो आ जाएगा, थीटा का वैल्यू जीरो, क्योंकि जब थोड़ा सा भी जाएगा, ये अगर मान लो पी एंड क्यू जा रहा तब ना एंगल यहाँ पे थीटा मिल रहा वैल्यू, लेकिन अगर दोनों को एक साथ लेटा दिए तो कोई तो वैल्यू नहीं। मेरा बात समझो, ये मान लो एक फोर्स है यहाँ पे और दूसरा फोर्स यहाँ पे, इस तरह करके, तो इसके बीच में कोई एंगल अभी नहीं है। अब देखो एंगल धीरे धीरे बना, यहाँ कुछ एंगल बन रहा है, है ना, मान लो थर्टी एंगल है, फिर ऐसे गया तो सिक्सटी एंगल गया, फिर इस तरह गया तो नाइन्टी बन गया, फिर ऐसे गया तो वन ट्वेंटी हो गया। लेकिन अगर इसके ऊपर इसको रख दिए तो थीटा का वैल्यू कुछ आएगा नहीं आएगा, मतलब पी भी फोर्स इधर ही आ रहा है और क्यू फोर्स इसके ऊपर रख दिए, ठीक है सर।
तो ये एक हो सकता है कंडीशन थीटा। अब बताइए इसमें आपको मैक्सिमम वैल्यू मिल सकता है रिजल्टेंट का या मिनिमम मिल सकता है। तो थोड़ा सा अगर दिमाग लगाओगे तो आप बोलोगे सर जी एक चीज बताइए, आप बताए थे पैरेलल फोर्स का रिजल्टेंट फाइंड आउट करते हैं दोनों को जोड़ के, अगर सेम डायरेक्शन में रहा तो दोनों को जोड़ देते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में रहा तो दोनों को घटा देते हैं। तो जब P भी इस डायरेक्शन पे जा रहा है और Q भी इस डायरेक्शन पे जा रहा है और दोनों एक डायरेक्शन रहा, तो क्या नहीं बोल सकते एक दूसरे का ये पैरेलल ही तो है, एक दूसरे का ये पैरेलल ही तो है, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहा है तो दोनों तो एक ही लाइन पे जा रहा है, तो दोनों तो पैरेलल ही हो गया ना, दोनों तो पैरेलल हो गया। तो यानी बोल सकते हैं इसका रिजल्टेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो आप बोल सकते हैं रिजल्टेंट हो जाएगा सर मेरा यहाँ पे Q plus P, और इससे ज़्यादा वैल्यू हो नहीं सकता है क्योंकि अब जैसे जैसे ऊपर जाएगा थीटा का वैल्यू मेरा कम होते जाता है, ठीक है, क्योंकि देखो कॉस थीटा का बात कर रहा है ना, और कॉस 90 का वैल्यू होता है जीरो और कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन। तो आप देखो जीरो, आप समझो यहाँ से लड़का समझ आएगा तब ना, मेरा बात समझो। मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ कॉस जीरो डिग्री और यहाँ पे करता हूँ कॉस 90 डिग्री, और कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन और कॉस 90 का वैल्यू आपका हो जाता है क्या, एक सेकंड, कॉस, कॉस यहाँ पे एक सेकंड, कॉस जो है आपका वन मिनट, वन मिनट, यहाँ पे कुछ छूट तो नहीं रहा ना मेरा यहाँ पे, ठीक है सही है ना। तो कॉस 90 का वैल्यू हो जाता है मेरा जीरो और कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू हो जाता है मेरा वन। क्या मैं कहना चाह रहा कि देखो जब जीरो से 90 की ओर जा रहे हैं, मतलब डिग्री बढ़ा रहे हैं, जैसे जीरो डिग्री है, थर्टी डिग्री है, सिक्सटी डिग्री है, है ना, इस तरह करके कुछ भी बढ़ाते जा रहे हैं, तो अब देखो जैसे डिग्री का वैल्यू बढ़ रहा है, यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू जो है वो घटते जा रहा है। मतलब एक है, फिर मान लो zero point seven five, zero point six five, zero point one, zero point zero, last में जीरो हो जा रहा है। मतलब जैसे जैसे एंगल बढ़ाएंगे वैल्यू क्या होगा, घटते जाएगा। यानी कि मैक्सिमम वैल्यू कब मिल रहा है हमको, zero cos thirty, cos zero degree पे ही मुझे मैक्सिमम वैल्यू मिल रहा है, कॉस जीरो डिग्री पे ही मुझे मैक्सिमम वैल्यू मिल रहा है। और कॉस जीरो कब हो रहा है, जब मेरा सर पी भी इसी डायरेक्शन पे जा रहा है और क्यू भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है, तभी जो मुझे थीटा का वैल्यू जीरो मुझे मिला ना। अब बताओ मुझे मैक्सिमम वैल्यू तो ये मुझे पता चल गया क्योंकि P plus Q, और आपको पता है जब एक डायरेक्शन पर आता है तो रिजल्टेंट को जोड़ देते हैं, P plus Q कर देते हैं। तो ये हो गया मैक्सिमम वाला कंडीशन। क्या हो गया, मैक्सिमम वाला कंडीशन। अब बात करते हैं मिनिमम। तो आपको पता है कि सर जितना हम लोग डिग्री का वैल्यू बढ़ाते जाएंगे ना उतना मेरा वैल्यू घटते जाएगा, क्योंकि देखो 90 में जीरो पहुंच गया, अब मान लो 180 ले लेंगे, वन थ्री सिक्सटी ले लेंगे, जितना हम लोग जाएंगे उतना वैल्यू कम होगा। तो चलिए, यानी कि जितना एंगल बढ़ेगा उतना मेरा वैल्यू कम होगा, रिजल्टेंट का वैल्यू। तो अब मैं यहाँ पे दूसरा कंडीशन आपको बताता हूँ। दूसरा कंडीशन ये बताता हूँ कि अगर मान लो पी फोर्स इस डायरेक्शन पे है और Q force just opposite direction पे है, क्या जस्ट अपोजिट डायरेक्शन पे है। अब इस बार देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे थीटा का वैल्यू क्या मिल जाएगा मेरा 180 मिल गया, क्या मिल गया मुझे 180। और एक चीज़ बताओ, फिर से ये परपेंडिकुलर हो गया ना। देखो अगर मैं बोलूँगा ये यहाँ पे रहता क्यू तो परपेंडिकुलर नहीं रहता, ये अगर 90 भी रहता परपेंडिकुलर नहीं रहता, यहाँ जाता फिर भी परपेंडिकुलर, मतलब सॉरी मतलब वैल्यू जो है वो क्या होता मेरा परपेंडिकुलर मतलब परपेंडिकुलर या कुछ भी रहे, लेकिन जब इस डायरेक्शन पे आया तब पैरेलल हुआ, तब पैरेलल नहीं था, ये ये भी मेरा पैरेलल नहीं है, वन वाला टू वाला थ्री वाला ये सब पैरेलल नहीं है, लेकिन जब एक लाइन पे आ गया फिर से अपोजिट हो गया, लेकिन लाइन तो एक ही हो गया, तो फिर से पैरेलल वाला कंडीशन आ गया। मतलब फिर से इसको हम लोग आर इक्वल टू कैसे निकालेंगे, पी प्लस क्यू करके, लेकिन चूंकि अपोजिट डायरेक्शन पे है इसलिए हम लोग क्या कर देंगे, पी माइनस क्यू, बड़ा में से छोटा को घटा देंगे। तो एक बताओ इससे पहले क्या निकला था, तो आपको याद होगा इससे पहले निकला था R equal to P plus Q. तो पी प्लस क्यू ज़्यादा वैल्यू देगा या फिर पी माइनस क्यू वाले भी ज़्यादा देगा, तो बोलेंगे सर जोड़ेंगे तो ज़्यादा वैल्यू देगा। इट मीन्स पी प्लस जब क्यू करेंगे तो मेरा मैक्सिमम वैल्यू देता है और पी माइनस क्यू करेंगे तो ये मेरा मिनिमम वैल्यू देता है। और अगर बात करेंगे थीटा का कितने एंगल पे, तो देखो पी प्लस क्यू कब हुआ था, जब एक लाइन में दोनों बैठ गया था, मतलब थीटा इक्वल टू जीरो में आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा थीटा का, और अगर मिनिमम का बात करेंगे तो थीटा इक्वल टू 180 जब पूरा ऑपोजिट आ जाएगा। समझ है मेरी बात की नहीं? चलिए ये चीज़ है, तो बस यही आपका बेसिक चीज़ है। अब इस चीज़ को यहाँ पे क्या किया गया, प्रूव किया गया। क्या किया गया, प्रूव करके दिया गया, क्योंकि मैं आप लोग को समझाया, लेकिन अगर आप मेरे से बोलोगे सर जी मुझे प्रूव करके दीजिए, अगर आपको बेसिक थोड़ा दिमाग लगाओगे तो मैं बता चुका हूँ कि दो पैरेलल फोर्सेस एक डायरेक्शन पे रहेगा सर पी एंड क्यू, तो सर पी प्लस क्यू आ जाएगा resultant equal to, resultant equal to P plus Q. और सर जी जब अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा P and Q, P and Q, तो रिजल्टेंट क्या आ जाता है, पी माइनस क्यू आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे थीटा इक्वल टू ऑब्वियसली बात है जीरो डिग्री आ रहा है और ये घूम जा रहा तो वन एटी आ जा रहा है। तो यहाँ से हम लोग समझ सकते हैं कि ये मेरा मैक्सिमम वाला कंडीशन हो गया और ये मिनिमम वाला कंडीशन हो गया। लेकिन प्रूफ सर करके मुझे बताइए। तो चलो डियर स्टूडेंट्स अब हम लोग जाते हैं प्रूव करने के लिए, ठीक है। देखो मैं अब क्या करता हूँ, पहला कंडीशन ले लेता हूँ theta equal to zero, theta equal to मैंने जीरो ले लिया। थीटा जीरो कब होगा, जब दोनों एक साइड हो जाएगा। तो दोनों देखो पी भी इधर है और क्यू भी इधर है, चलो एक डायरेक्शन पे मैंने ले लिया। तो अब मैंने क्या करा, वही वाला जो आपको पता है resultant equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, सब उसी से आएगा, हम लोग यूज करेंगे उसी का, बस यहाँ पे थीटा का वैल्यू चेंज करेंगे। तो थीटा का वैल्यू जीरो पुट कर दो। तो जैसे आप आपको पता है कि यहाँ पे कॉस थीटा और कॉस कॉस जीरो का वैल्यू क्या आ जाता है, तो सर कॉस जीरो का वैल्यू हो जाता है वन, यानी कि पूरा का पूरा ये two P Q cos theta equal to क्या हो जाएगा मेरा वन आ जाएगा, ये पूरा का पूरा वैल्यू मेरा वन आ जाएगा। तो बचेगा ओनली क्या, यहाँ पे एक सेकंड पूरा का वैल्यू वन नहीं आएगा, मतलब कॉस यहाँ पे कॉस अगर पुट करेंगे हम लोग थीटा तो वैल्यू वन आएगा, मतलब टू पी क्यू बचेगा। तो यहाँ पे रिजल्टेंट मुझे क्या मिल जाएगा, R equal to P square plus Q square plus two P Q. चलिए ये मेरा मिल, मिल गया मुझे रिजल्टेंट। अब दूसरा कंडीशन लो, theta equal to one eighty put कर देते हैं। जब theta equal to one eighty put करेंगे मतलब दोनों फोर्स अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन पे। तो अगर मैं यहाँ पे रिजल्टेंट पुट करता हूँ फिर से, तो देखो यहाँ पे क्यों ये वैल्यू आया, वैल्यू को समझो ये कहाँ से आया। होता क्या resultant equal to P square plus Q square, इसके बाद क्या करना है plus two P Q cos theta, तो यहाँ पे करेंगे plus two P Q root under पहले लिख देते हैं two P Q cos theta, और कॉस थीटा यानी वन एटी पुट करेंगे, और आपका कॉस 180 इक्वल टू होता है माइनस वन, क्या होता है आपका माइनस वन। तो यहाँ पे जब हम पुट करेंगे two P Q cos theta equal to minus one, तो ये माइनस वन अगर पुट करेंगे तो पूरा का पूरा टू पी क्यू जो होगा वो माइनस आ जाएगा। मतलब ये मैं बोल सकता हूँ कि पूरा को मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, माइनस टू पी क्यू कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ, एक सेकंड, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ माइनस टू पी क्यू। इसीलिए ये चीज़ जो है यहाँ पे लिखा गया है resultant equal to P square plus Q square minus two P Q, क्योंकि कॉस वन एटी का वैल्यू होता है माइनस वन। तो यहाँ पे रिजल्टेंट वैल्यू आप समझ गए होंगे। नाउ अब देखो यहाँ पे खत्म नहीं होता है, अब थोड़ा सा इसको थोड़ा ध्यान दो, इस वाले को थोड़ा ध्यान दो, ये आपको पता चलेगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर में आ गया। ये बेसिकली आपका ए अगर ले लो, ये आपका बी ले लो, तो यहाँ देखो A square plus B square minus two A B, तो अगर मैं ये किसका हो जाता है A square plus B square minus two A B, तो आप बोलोगे सर ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो अगर मैं यहाँ पे लिखा हूँ ए के जगह में पी है और बी के जगह में क्यू है, तो पी माइनस क्यू का होल स्क्वायर, तो ये स्क्वायर जो है और ये आपका रूट कट जाएगा क्योंकि इसके अंदर रूट था, तो ये टू से रूट कट गया, तो बचेगा ओनली क्या ए माइनस बी। क्या बचेगा आपको resultant equal to A minus B. इसीलिए देखो यहाँ पे रिजल्टेंट इक्वल टू क्या आया है आपका पी माइनस क्यू, यहाँ पे पी एंड क्यू को ए बी माने थे तो पी माइनस क्यू आया। चलिए तो ये हो गया आपका रिजल्टेंट। तो आपको देख के कोई भी लड़का ये अंदाजा लगा लेगा, क्या अंदाजा लगा कि किस टाइम पे यानी कि थीटा के किस वैल्यू पे मुझे मेरा जो रिजल्टेंट है वो मैक्सिमम आ रहा है। तो आप बोल दोगे सर जी जब हम लोग theta equal to one eighty put करते हैं तो रिजल्टेंट यहाँ मैंने देखा क्या आया पी माइनस क्यू, और जब हम लोग पुट किए थे थीटा इक्वल टू जीरो तो रिजल्टेंट आया था मेरा क्या पी प्लस क्यू। तो ऑब्वियसली बात है सर प्लस वाला ज़्यादा वैल्यू होगा बड़ा, यानी कि मेरा वैल्यू कब ज़्यादा मैक्सिमम मिलेगा जब मेरा थीटा का वैल्यू जीरो रहेगा। इसीलिए ये कंडीशन को यहाँ पे लिखा गया है कि थीटा इक्वल टू जब जीरो होगा तो आर मुझे मैक्सिमम मिलेगा। ऊपर में देख सकते हो ना, तो याद रखना, ठीक है। ऊपर वाले को मैं एक काम करता हूँ, इस बार दूसरा हाईलाइट से दिखा देता हूँ। देखो मैं दूसरा हाईलाइट से दिखा दिया, एक सेकंड हाईलाइटर नहीं लिया था मैं, हाईलाइटर ले लेता हूँ। ये, ये वाला चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको मैं यहाँ पे वीवीआई कर देता हूँ, इसको नोट डाउन रख लेना, यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। और जब theta equal to one eighty put किए तो आर मेरा मिनिमम आया। और बाकी टेन फाइव का वैल्यू पुट करेंगे तो दोनों में कंडीशन सेम ही होता है। क्यों सर जी, देखो यहाँ पे क्यों, अब थोड़ा उसके बारे में बात करते हैं। टेन फाइव मतलब ये तो value of the resultant R है, और टेन फाइव क्या, डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट. अच्छा सर मुझे क्या पता है P square P sine theta plus P plus Q cos theta. अब अच्छा अगर मैं यहाँ पे बोलूंगा इस चीज़ को मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, इस चीज़ को मैं मिटा दूंगा तो यहाँ पे आया कैसे ये, तो चलो इसको मैं लिख के आपको बताता हूँ। देखो यहाँ लिखता हूँ मैं टेन फाइव, एक सेकंड, चलो ठीक है इसी तरह लिख देते हैं टेन फाइव। तो देखो तो हम लोग आप लोगों को क्या समझाए थे सर, सर रिजल्टेंट जिसके साथ टच कर रहा मेरा फाइव उसको नहीं लेंगे, तो किसके साथ यहाँ में रिजल्टेंट टच कर रहा, क्यू के साथ टच कर रहा, पी के साथ टच नहीं कर रहा, तो हम लोग पी लेंगे और ऊपर वाले को साइन थीटा लेते हैं, तो यहाँ लिख देंगे पी साइन थीटा, और डिवाइड बाय आपको पता है कि जस्ट पी साइन थीटा का अपोजिट लिख देना, पी कॉस थीटा लिख देना, और जिसको टच करा उसको बस लिख देना। तो यहाँ पे टच किसके साथ करा, क्यू के साथ, तो क्यू कर दिए।
अब थोड़ा सा यहाँ देखो क्या यहाँ पे वैल्यू पुट करना, थीटा का वैल्यू जीरो। जब मैं यहाँ पे थीटा का वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो साइन थीटा, अब बताओ साइन जीरो का वैल्यू कितना होता, तो आप बोलोगे सर साइन जीरो का वैल्यू हो जाता जीरो और कॉस जीरो का वैल्यू हो जाता मेरा वन। तो यहाँ जीरो बटा जो भी नीचे आएगा, अब बताओ ये पूरा का पूरा अगर जीरो वैल्यू है तो p into zero equal to zero हो जाएगा, मतलब पूरा का पूरा ऊपर में वैल्यू क्या हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा। अब कोई भी चीज़ जीरो बटा कुछ भी हम लोग लेंगे तो क्या होगा, ये चीज़ आप लोग बताइए, जीरो होता है। मैं आपको पहले बता चुका हूँ जीरो बटा वन और वन बटा जीरो के बीच का रिलेशन क्या होता है सर जी। अगर मैं यहाँ पे बोलूँगा जीरो बटा वन तो देखो जीरो मैंने रखा और वन से इसको मल्टी हम लोग कर रहे डिवाइड, तो आप बोल सकते हो वन जीरो जा जीरो हो सकता है, यानी कि ये जीरो हम लोग लिख सकते हैं, यानी कि जीरो बटा वन इक्वल टू जीरो। लेकिन जब भी बोलेगा आपको वन बटा जीरो तो ये अनडिफाइंड होता है, इनफाइनाइट माना जाता है, इनडिफाइंड, क्योंकि हम लोग एक को जीरो से कभी भी नहीं करेंगे, क्योंकि जीरो को हजारवा भी करेंगे तो वो जीरो ही होगा, कभी भी एक नहीं आने वाला है, इम्पॉसिबल है, इसलिए अनडिफाइंड। तो यहाँ पे अगर जीरो बटा कुछ भी होगा नीचे में तो वो तो जीरो ही कहा जाएगा। सेम कंडीशन मेरा यहाँ भी होता है, क्योंकि यहाँ भी अगर मैं पुट करूंगा वही वन एटी का वैल्यू तो sine one eighty equal to zero होता है, तो ऊपर में फिर से जीरो हो जाएगा। समझ आ रहा मेरी बात की नहीं? मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर यहाँ पे भी ये चीज़ आता से आपका टेन फाइव इक्वल टू मैं लिखता P sine theta divide by Q plus P cos theta, and यहाँ पे चूंकि हम लोग पुट कर रहे हैं थीटा इक्वल टू 180, तो यहाँ पे साइन 180 का वैल्यू भी जीरो ही होता है, तो जीरो इंटू पी इंटू फिर से ये पूरा का पूरा मेरा जीरो हो जाता, जीरो अपन कुछ भी फिर जीरो आ जाता। तो यहाँ पे कुछ भी आप ले लो टेन फाइव, यानी कि डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट क्या होगा आपको जीरो ही नसीब होगा, ठीक है। तो ये नहीं इंपॉर्टेंट आपका था रिजल्टेंट, रिजल्टेंट आपको, आपको कब मैक्सिमम और कब आपको मिनिमम यहाँ पे मिल रहा है, उस चीज़ के बारे में डिस्कशन था जो आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये सभी चीज़ जो है आपको पता होना चाहिए। चलिए इतना यहाँ पे हो गया तो हम लोग मूव करते हैं। तो ये बताने का आपको जरूरत नहीं है कि रिजल्टेंट मेरा दोनों ही केस में tan phi equal to zero ही आता है। चलो इतना हो गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन लगाएंगे, बट और एक कंडीशन आप जान लो जो मैं आप लोग को अभी बताया था, फिर भी यहाँ पे लिख दिया गया है एक आपका, ताकि आपका नोट्स में रहे। ये बेसिकली क्या बता रहा है, सिंगल फोर्स का कैसे हम लोग रिजल्टेंट फाइंड आउट करते हैं। अभी जितना हम लोग पढ़े थे दो फोर्स का था, ये सिंगल फोर्स है। आपको दिख रहा है सर ये तो डबल फोर्स है। ये डियर मैं इसको क्या करूँ, अगर मैं रिमूव करके हटा दूँ, एक सेकंड इसको रहने ही देते हैं क्योंकि ये इतना मेहनत से अच्छा से बनाया गया है। मैं नेक्स्ट पेज में आप लोग को समझाता हूँ कि ये बेसिकली क्या यहाँ पे हो रहा है। मैं यहाँ पे सिंपल ये करा हूँ कि मान लो एक सिंगल मेरा फोर्स है, इस तरीके के फोर्स है, एफ फोर्स जा रहा है। अब आपको बोलेगा इसको फाइंड आउट करो, रिजॉल्व करो, ये सिंगल फोर्स है, अब इसका रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है। तो वही कंडीशन, एक कहीं ना किसी के साथ ये थीटा बनाएगा। तो मान लेते हैं एक हॉरिजॉन्टल पे मिलेगा और एक मेरा वर्टिकल मिलेगा, और एंगल दे दिया आपको इस बार थीटा किसके साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ। तो अब जब आप हॉरिजॉन्टल वाला फाइंड आउट करोगे तो थीटा इसके साथ है, इसलिए एफ आ जाएगा ये कॉस थीटा में, और ऊपर चल जाएगा एफ साइन थीटा में। सेम अगर यही फोर्स मेरा रहता सेम यही मेरा फोर्स रहता है, लेकिन इस बार एंगल मेरा मान लो किसके साथ दिया रहता है, इसके साथ इस तरह करके कुछ थीटा दिया रहता है, तो इस बार ये मेरा हो जाता है एफ कॉस थीटा और ये वाला हो जाता है मेरा एफ साइन थीटा। और ये मेरा टेंसाइल में जा रहा है, अगर नेचर रहेगा कंप्रेसिव का उस कंडीशन भी देख लो कि मान लो एफ इस बार नीचे अंदर की ओर आ रहा है, तो इस बार हम लोग रिजॉल्व करेंगे इस तरीके से, यहाँ से रिजॉल्व करेंगे एगो हॉरिजॉन्टल में वर्टिकल में, तब भी अब जो भी जिसके साथ थीटा दिया रहा है, मान लो यहाँ थीटा दिया रहा था तो ये आ जाता, मान लो एफ रहा था तो एफ आ जाता क्या, ये आपका कॉस थीटा और ये आ जाता एफ साइन थीटा, ठीक है। ये मेरा टेंसाइल नेचर का खींच रहा है, तो अब जैसा भी रहेगा इस तरीके से, खाली ये ध्यान रखना कि थीटा किसके साथ बना रहा है उधर कॉस होगा। समझ आए मेरी बात, इस चीज़ का आप लोग को ध्यान रखना है। और बेसिकली एफ मतलब कहने का मतलब क्या है, इसका कुछ वैल्यू होगा, जैसे ट्वेंटी न्यूटन। देखो एक्चुअल में क्वेश्चन में क्या रहेगा वो भी मैं आप लोग को एक बता के चलता हूँ, एक आपको बता के चलता हूँ कि क्वेश्चन में कैसे रहेगा। एफ नहीं दिया रहेगा और थीटा का वैल्यू नहीं देगा, वो कुछ वैल्यू रहता है। जैसे चलो मैं आप लोग को एक बता रहा हूँ यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ कि यहाँ पे है ट्वेंटी किलो न्यूटन एक लग रहा है, है ना, और एंगल बना रहा है थर्टी डिग्री का, तो आपको बोलेगा sum of horizontal vertical find out करो, और हो सकता है एक ना ढेर सारा दिया रहे, सबके साथ यही कंडीशन करेंगे। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आ जाएगा मेरा ये चीज़ ट्वेंटी इंटू कॉस थर्टी और यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी इंटू साइन थर्टी। तो बस आपको इससे कैलकुलेट पता चलेगा सम ऑफ हॉरिजॉन्टल वर्टिकल क्या है। अब एक फोर्स ना देके कभी कभी क्या बोलेगा, दस फोर्स दे देगा। जैसे मान लो एक फोर्स ट्वेंटी किलो न्यूटन का, एक फोर्स दे देगा यहाँ पे जो बना रहा मान लो टेन किलो न्यूटन का, एक फोर्स दे देगा यहाँ पे जो बना रहा फिफ्टीन किलो न्यूटन का, और कुछ कुछ सबके साथ एंगल दे देगा। जैसे आपको बोल देगा कि यहाँ पे ये इसके साथ ये बना रहा है एंगल सिक्सटी का, ये बोल देगा इसके साथ एंगल बना रहा है मान लो थर्टी का। अब सबको रिजॉल्व करो तो सबको आप रिजॉल्व आराम से कर सकते हो। अगर मैं बात करूंगा टेन न्यूटन का करते हैं तो टेन न्यूटन का एक यहाँ जाएगा और एक मेरा इधर जाएगा, तो चूंकि सिक्सटी इसके साथ बना रहा तो क्या आ जाएगा, ये टेन आ जाएगा कॉस सिक्सटी, ठीक है, कॉस सिक्सटी, और ये आ जाएगा टेन साइन सिक्सटी। सेम उसी तरह अगर बात करेंगे पंद्रह किलो न्यूटन का, तो ये भी आपका दो फोर्स निकलेगा, किधर निकलेगा आपका एक निकल जाएगा, येलो से मैं दिखा देता हूँ, एक निकल जाएगा इस डायरेक्शन पे, एक निकल जाएगा इस डायरेक्शन पे। जो इस डायरेक्शन पे हो जाएगा वो मेरा क्या निकल जाएगा, थर्टी है ना, तो आ जाएगा फिफ्टीन कॉस थर्टी, और ये हो जाएगा मेरा इधर जो जाएगा ये हो जाएगा मेरा फिफ्टीन साइन थर्टी। समझ आया मेरी बात? तो इस तरीके से हम लोग sum of horizontal sum of the vertical find out करेंगे। और जब हम लोग सम ऑफ निकालेंगे तो सिर्फ हॉरिजॉन्टल वाला ले लो, मान लो ये हम लोग हॉरिजॉन्टल वाला ले रहे हैं तो ट्वेंटी कॉस थर्टी लेंगे तो ये ट्वेंटी न्यूटन वाला हो गया। अगर टेन न्यूटन का बात करेंगे तो कितना आया था, टेन न्यूटन का अगर देखेंगे तो टेन कॉस सिक्सटी आया था, तो ये वाला ले लेंगे। और एक फिफ्टीन था तो फिफ्टीन का भी ले लेंगे, क्या पंद्रह साइन थर्टी वाला ले लेंगे। एक सेकेंड इसको दूसरा मैं दिखा देता हूँ, ग्रीन से मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। ये एक मैंने ले लिया, ये एक मैंने ले लिया, ये एक मैंने ले लिया, तीन ले लिया, तीन ही फोर्स था ना, एक टेन था, फिफ्टीन था और एक आपका ट्वेंटी था। तो देखो तीन को मैं sum of horizontal find out कर दिया, वर्टिकल चाहिए तो sum of vertical find out कर सकते हो, समझ आए। और जब मैं क्वेश्चन बताऊंगा तो ये सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस में करा दूंगा, don't worry, ठीक है। तो यही चीज़ जो है यहाँ पे बताया गया, सिंगल फोर्स रहा तो कैसे यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे।
बस यहाँ पे और कुछ भी ऐसा चीज़ नहीं है। ये देखो एफ गया था, इसके साथ थीटा बना रहा था तो इधर कॉस बनाया, इधर साइन बनाया। ये एफ आ रहा था, इसके साथ थीटा बना तो इधर कॉस बनाया, इधर साइन बनाया। ये एफ अब जा रहा है इसके साथ बना तो ये ऑफ था, इधर साइन था, ठीक है। चलो ये सारा चीज़ है। अब हम लोग क्या करेंगे, चलिए मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा आप लोग को एक दो क्वेश्चन मैं दे देता हूँ, नेक्स्ट क्लास में आप लोग को सॉल्यूशन कराऊंगा। इसका आप लोग रिजल्टेंट कितना होगा मुझे बताना। फाइंड द रिजल्टेंट फोर्स, इसका रिजल्टेंट आपको फाइंड आउट करना है। यहाँ पे चार फोर्स दिया गया है, सब जो है वो हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल बना रहा है, तो आपको ये पता करना है कि इसका रिजल्टेंट बताओ। तो रिजल्टेंट आप यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ कोई दो फोर्स तो है नहीं कि पैरेललोग्राम बनाएंगे, क्योंकि ध्यान देना जो पैरेललोग्राम लॉ ऑफ थ्योरम के थ्रू हम लोग रिजल्टेंट फाइंड आउट करते हैं, P square plus Q square plus two P Q cos theta, क्या इसको आप लगा सकते हो? नहीं लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे पी एंड क्यू ही है ना, एक पी फोर्स है और क्यू फोर्स है, तो दो, दो फोर्स के लिए, दो फोर्स के लिए लगता है, लेकिन यहाँ तो चार फोर्स है, तो इसको आप रिजोल्यूशन के थ्रू बना सकते हो, रिजोल्व करके, sum of horizontal sum of the vertical. तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या ये चीज़ समझ में आया कि नहीं, तो आप इसको सॉल्यूशन करना है। इसको कुछ नहीं है, ये 8 किलो न्यूटन को मान लो हॉरिजॉन्टल निकालना है, तो 8 वाला देखो, 8 वाला पीस अगर हॉरिजॉन्टल से निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, 8 और बना रहा 45, तो आ गया कॉस 45, ये मिल गया। सबको हम हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करें, वर्टिकल वाला लेंगे ही नहीं। जैसे आप साइन, साइन 45 ऊपर वाला आएगा तो उसको मैं नहीं लूंगा। अब देखो 10 का बात करें तो 10 एक बनाएगा इधर, एक बनाएगा इधर, तो मैं वर्टिकल नहीं लेके हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल क्या बनाएगा, 60 बना रहा है, तो और एक यहाँ पे आ जाएगा क्या, 10 कॉस 60। तो देखो दोनों फोर्स को यहाँ रिजॉल्व कर लिए, 8 वाला भी कर लिए और 10 वाला भी कर लिए। अब आ जाओ इधर वाला, 2 वाला 20 वाला, 2 अगर हॉरिजॉन्टल के साथ बनाएगा 30 एंगल बनाएगा, मतलब 2 कॉस 30, एंड अगर 20 का बात करेंगे तो ये भी इस डायरेक्शन पे जाएगा और एक क्या आ जाएगा 20 कॉस बनाएगा फिर से, सॉरी कॉस 30, तो हो गया। वर्टिकल वाला लिए ही नहीं, आप वर्टिकल सब ले लो तो भी। अब बस आपको क्या कैलकुलेट करना है, अब बस ये चार फोर्स को कैलकुलेट करना है। तो सम ऑफ हॉरिजॉन्टल कर लो, आपको रिजल्टेंट यहाँ आ जाएगा। कैसे करोगे, sum of the horizontal equal to zero हम लोग करेंगे, तो जो एक डायरेक्शन में जाएगा तो जोड़ देंगे, अपोजिट गया तो घटा देंगे। तो देखो दो मेरा इस डायरेक्शन पे जा रहा फोर्सेस, दो मेरा ये दोनों फोर्स किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन पे जा रहा है, और दो मेरा फोर्स इस डायरेक्शन पे जा रहा है। तो दो को पॉजिटिव लो, दो को नेगेटिव लो, या फिर दोनों को इक्वल इक्वल कर लो। This plus this is equal to this plus this. तो यहाँ पे करेंगे इस तरह two cos thirty plus twenty cos thirty is equal to, या फिर माइनस ले लो, चलो इज इक्वल टू ले लो, या फिर माइनस चलो करके मैं बता देता हूँ, माइनस एट कॉस फोर्टी फाइव और माइनस टेन कॉस सिक्सटी। यहाँ पे देखो आप किसी को भी नेगेटिव ले सकते थे, ठीक है, एक सेकंड, माइनस आ जाएगा टेन कॉस सिक्सटी, ठीक है। आप किसी को भी माइनस, इसको भी माइनस ले लेते, इसको भी माइनस ले सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। और मान लो ये हटाएंगे, इज इक्वल टू यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, इज इक्वल टू जीरो होता है। एक सेकंड, थोड़ा इसको इधर मैं करता हूँ, नहीं तो आप लोग को शायद कट जाए।
हाँ ये चीज़ हो गया। और इज इक्वल टू हम लोग क्या लेते हैं, क्योंकि sum of the horizontal equal to zero, तो इक्वल टू जीरो करेंगे तो आ जाएगा two cos thirty plus twenty cos thirty is equal to eight cos forty five, क्या हो जाएगा एट कॉस फोर्टी फाइव और माइनस टेन कॉस सिक्सटी। तो ये हो गया सम ऑफ द हॉरिजॉन्टल। अब फाइंड आउट करना आपको सम ऑफ द वर्टिकल. अब वर्टिकल वाला निकालो, तो अब वर्टिकल वाला निकालेंगे, सबका निकालेंगे तो sum of vertical find out हो जाएगा। देन निकालेंगे रिजल्टेंट, और रिजल्टेंट क्या था, root under sum of the horizontal का whole square, sum of the vertical का होल स्क्वायर, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का होल स्क्वायर। यहाँ से आपको रिजल्ट फाइंड आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप बोल सकते हो सर जी एक चीज़ बताइए, यहाँ पे ये बेसिकली तो आप बोल सकते हैं सर वही वाला हम लोग रूल यूज़ किए, ये root under P square plus Q square बोल सकते हैं आर इक्वल टू, क्योंकि देखो पी के जगह में सम ऑफ वर्टिकल है और क्यू के सम ऑफ द हॉरिजॉन्टल, बिल्कुल सही वही किए हैं। लेकिन आप ये पूछो कि sir plus two P Q cos theta क्यों यहाँ पे नहीं लिखे, याद करो एक चीज, याद करो ये कंडीशन कब हम लोग लिखे थे, याद करो ये वाला चीज R equal to P square plus Q square. तो यहाँ पे पी के जगह में बोल सकते हो सम ऑफ द हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, या फिर इसके जगह में बोल सकते हो sum of the horizontal, horizontal क्या बोलेंगे, सम ऑफ द हॉरिजॉन्टल का whole square, sum of the vertical का स्क्वायर। याद करो ये क्यों नहीं आया था two P Q cos theta, क्योंकि यहाँ पे थीटा इक्वल टू 90 था और एक कब था तब दोनों फोर्स के बीच में एंगल मेरा 90 होता है। तो ध्यान से देखो जब हम लोग यहाँ पे रिजॉल्व किए, रिजॉल्व जब किए तो हर सबके बीच में जो है वो क्या एंगल था, 90 था, 90 था, इसके बीच में भी 90 था और इसके बीच में भी 90 था। That is why two P Q cos theta cut जाता है। तो basically sum of the vertical और कुछ नहीं है, पी है, और सम ऑफ द हॉरिजॉन्टल क्या है, क्यू है। मतलब ये यहाँ पे चार फोर्स को हम लोग दो फोर्स में कन्वर्ट कर दिए, एक पूरा का पूरा जो भी मेरा हॉरिजॉन्टल लगा उसको एक फोर्स मान लिए, सबको जोड़ जाड़ के रिजल्टेंट बना के basically sum of the horizontal करके क्या बने, सबको जोड़ के, जैसे घर में मैंने बताया था ना तीन आदमी पैसा कमाता तो एक मैंने कर दिया, और उस तरह अगला का मैंने वर्टिकल वाला सब जोड़ा उसको एक कर दिया, तो पी और क्यू दो मिल गया, और दोनों मेरा हर कोई फोर्स आपस में परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री है, तो हम लोग कौन सा यूज किए, जो कंक्लूजन का पहला नियम था ये वाला जो मैंने कहा था कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन, अगर पी और क्यू हॉरिजॉन्टल वर्टिकल है, क्योंकि देखो ये बेसिकली वर्टिकल है और ये आपका हॉरिजॉन्टल है, तो यहाँ पे अगर मान लो पी इस तरह लगता, P one P two P three लगता, तो हम लोग नहीं कर सकते थे P equal to P one plus P two plus P three, तो यही तो हम लोग किए, सबको जोड़ दिए हॉरिजॉन्टल और सबको जोड़ दिए वर्टिकल, और उसको पी और क्यू मान के और ये वैल्यू हम लोग पुट कर दिए, क्या वर्क कर दिए, R equal to sum of horizontal का होल स्क्वायर और सम ऑफ वर्टिकल का होल स्क्वायर रूट अंडर। तो यहाँ से रिजल्टेंट आपको पता चल गया। और डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट बोलेगा तो पी अपॉन क्यू, मतलब अगर इसको बोलूं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, tan phi is equal to आ जाता sum of vertical divide by sum of the horizontal. बस इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। समझ आए मेरी बात की नहीं? तो ये सभी तरीका है, आप समझ आए ना, ये बहुत जगह आप देखे होंगे रिजल्टेंट निकाला जाता है सम ऑफ द वर्टिकल का square plus sum of the horizontal का स्क्वायर रूट अंडर के अंदर, वो बेसिकली यही फॉर्मूला है resultant of the two forces के बीच में जो हम लोग नॉन पैरेलल फोर्सेस का फाइंड आउट करते हैं, लेकिन कहाँ से आया वो मैं आपको डेराइव करके यहाँ पे आप लोग को बताया, ठीक है। तो ये चीज़ है।
अब मैं सभी चीज़ को इसको हटा रहा हूँ और वैसे मैं बता दिया तो आप लोग को ये देखना कि आप लोग कितना आंसर आया, कमेंट कीजिएगा सर जी इतना आंसर है, मैं आप लोग को नेक्स्ट क्लास में इसके बारे में डिस्कशन मतलब कंप्लीट सॉल्यूशन करा दूंगा और सॉल्यूशन करा के हम लोग नेक्स्ट चलेंगे क्लास में। चलिए तो मैं इस सबको हटा देता हूँ और उसके बाद हम लोग क्लास को इसको ऑफ करेंगे। अगर आपको पसंद लगा होगा लेक्चर, इतना मेहनत से मैं बना रहा हूँ तो I hope so कि आप लोग को अच्छा लगा हो, ठीक है। तो आप लोग को लाइक करना है। एक सेकंड, ये सभी चीज़ को मुझे हटाना पड़ेगा because ये जो है बैक जा नहीं रहा है। जस्ट अ मिनट, क्वेश्चन को तो मुझे रखना ही पड़ेगा। तो ये 45 और 60 है ना, ठीक है, 45 एंड 60 था और ये 30 30 है। 45, एक सेकंड मुझे यहाँ पे देखना ही पड़ेगा नहीं तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। चलो मैं एक काम करता हूँ ना, एक काम मैं करता हूँ, ये सभी को मैं हटाता हूँ पहले तो। चलिए क्लास ऑफ हो ही गया है, अब क्लास बस मैं यहाँ पे बस आपको मिटा दूंगा और ये क्वेश्चन को छोड़ दूंगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे नहीं करना चाहिए था। कभी-कभी क्या होता है कि आईपैड बैक जाता नहीं है ना, आईपैड जब बैक नहीं जाता कभी कभी पता नहीं इसका फंक्शन क्या है, तो फिर क्या होता है दिक्कत होता है मिटाने में, या फिर हो सकता है इसका वर्कलोड जो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये तो थर्टी थर्टी था और फोर्टी फाइव और सिक्सटी था, ठीक है, याद हो जाएगा। फोर्टी फाइव ऊपर वाला था, यहाँ से एक पॉइंट से सब आके इस तरह करके लग रहा था, एक सेकंड, ये एक फोर्स रहा, ये दूसरा फोर्स रहा, ये तीसरा फोर्स लगा और ये चौथा फोर्स लगा, ठीक है। और हॉरिजॉन्टल के साथ जो है कैसा बना रहा था ये, ये बना रहा था 45 एंगल का, ये बना रहा था 60 एंगल का, ये बना रहा था 30 एंगल का और ये बना रहा था 30 एंगल का। चलिए इसका बताइएगा कि क्या आया फाइनल रिजल्टेंट आपका, ठीक है। और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all. और अगर आप Ssc je का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर RRB JE का, तो इसका कोर्स रेडी हो चुका है, अपलोड हो ही रहा वहाँ पे, पूरा का पूरा Engineering Mechanics कंप्लीट है, सब्जेक्ट वाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो इसमें क्या क्या मिलेगा, वो सभी वो चीज़ मिलेगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट Mechanical कोर्स मिलेगा, कंटेंट मिलेगा, लेक्चर वगैरह मिलेगा, सबको देगा। एक्स्ट्रा चीज़ जो है ये आपका एक स्पेशल चीज़ मिलेगा जो और आपको कोई भी प्रोवाइड नहीं करूंगा। जैसे स्पेशल न्यूमेरिकल क्लास चलेगा, सब्जेक्ट वाइज रिवीजन क्लास चलेगा और Ssc je मतलब RRB JE का प्रिपरेशन सॉल्यूशन। सेम उसी तरह यहाँ पे तीन चीज़ स्पेशल मिलेगा अगर आप Ssc je का कोर्स लेते हो तो, ठीक है। चलिए गाइज मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all, bye bye guys.